Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is JEE Live Daily 3.0, जहां पर आज हमारा लेक्चर नंबर 3 रहेगा sequence and series का। लेकिन geometric progression का बच्चों आज ये पहला पार्ट है। हम यहां पर जो है दो लेक्चर में geometric progression कवर करने वाले हैं। जैसे कि हमने लेक्चर नंबर 1 और लेक्चर नंबर 2 में दो लेक्चर्स में अरिथमेटिक प्रोग्रेशन को एंटायरली डिस्कस कर लिया है। वैसे geometric progression भी आपके सिलेबस का बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है। आप अगर यहाँ पर अपना स्पेशली JEE main का अगर जो है डिस्कशन देखोगे तो आपको एपी और जीपी के ऊपर ही मैक्सिमम सवाल देखने के लिए मिलेंगे। एडवांस के लिए आपके जो आगे आने वाले लेक्चर्स है वो आपके लिए ज्यादा से ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो सारे बच्चे यहाँ पे रेगुलर रहे Unacademy JEE channel के ऊपर। बस मेरे तो यही एक गाइडेंस रहेगा आप सभी बच्चों के लिए, क्योंकि आप अगर रेगुलर रहोगे तो एक बात तो यहाँ पर आप गारंटी से देख सकते हो कि आपके साथ में सारे एजुकेटर्स लगे हुए हैं, रोज आ रहे हैं, आपके साथ में लाइव सेशंस ले रहे हैं, ताकि आपके लिए यहाँ पर जो है सिलेबस आसान से आसान तरीके से डिलीवर हो पाए और आपको यहाँ पर आसानी से सारी बातें समझ में आ पाए। लेकिन यहाँ पर आपके साइड से बच्चों ऑनलाइन एजुकेशन में एक सबसे बड़ी जो रिक्वायरमेंट होती है बच्चों के साइड से वो होती है डेडिकेशन की। अगर आप डेडिकेटेड हैं, अगर आप यहाँ पर रेगुलर हैं और आपके अंदर अगर एक आग है यहां पर सीखने की, then I guess online education is the best way and the most affordable way in which you can learn for any of the exams. क्योंकि आज यहां पे केवल JEE नहीं, यहां पर कई सारे एग्जाम्स की तैयारी ऑनलाइन तरीके से कंप्लीट की जा रही है, ठीक है। हम उनमें से ही एक हैं, है ना। And we are very happy to be one of those educators जो यहां पर इतने सारे बच्चों की मदद कर पा रहे हैं। We are very thankful to God कि हमें ये अपॉर्चुनिटी मिली है। एंड इसी के साथ में हम यहाँ पर जो है अपने साइड से बेस्ट पॉसिबल जो है आपके साथ में डिस्कशन से रोज लेकर आते हैं। एंड हमें भी काफी अच्छा लगता है आपके साथ में इंटरेक्ट करके, आपके साथ में यहाँ पर नॉलेज शेयर करके। आपको भी यहाँ पर इतनी ही खुशी होती होगी यहाँ पर सारे कंटेंट को समझकर अपने आगे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते समय, ठीक है। बच्चों आप हमारे साथ में कनेक्टेड फर्दर रह सकते हो। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आ जाओ, Unacademy JEE नाम से हमने एक चैनल क्रिएट करके रखा है ताकि आप यहाँ पे अपडेटेड रहें अबाउट ऑल the information. और साथ ही साथ आप मेरे प्रोफाइल को फॉलो कर सकते हो अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर, अनअकैडमी ऐप के ऊपर जाकर अगर आप फॉलो कर लोगे तो आपको जो मेरे क्लासेस का नोटिफिकेशन है वो सही समय पर मिलता रहेगा। और साथ ही साथ अगर आपने कोई भी सेशंस मिस कर दिए हैं या फिर आपको एक सिंगल रिसोर्स की रिक्वायरमेंट है जो आप यहाँ पे JEE के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, then livedaily.me/JEE एक ऐसा सिंगल लिंक है जिसके ऊपर आपको physics, chemistry, maths class 11th and 12th के सारे लेक्चर्स का लिंक हमने फ्रीली अवेलेबल करा दिया है। ये लिंक्स आपको यूट्यूब सेशंस के ऊपर ले जाते हैं, तो आपको यहाँ पर गाइडेंस मिल जाता है कि आपने किस ऑर्डर में बेसिकली यहाँ पर सारे सेशंस को अटेंड करना चाहिए। जो बच्चे रेगुलर हैं बहुत बढ़िया बात है, लेकिन उन बच्चों को भी यहाँ पे जेपीपी सेशंस के लिए जो JEE प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स हम आपके साथ में यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं उनके शीट को हम पहले यहाँ पर अपलोड करते हैं। हर सेशन की जो जेपीपी की शीट होती है यहाँ पे अपलोड होती है, तो आपने एटलीस्ट उनके लिए तो इस पर्टिकुलर लिंक का इस्तेमाल करना ही चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के बारे में आएगा सारे बच्चों को पता होगा, आपको यहाँ पर एक एंटायर इकोसिस्टम की अगर रिक्वायरमेंट है अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाने के लिए, which I guess is very necessary considering कि यहाँ पर कई सारे बच्चों को डायरेक्शन की कमी महसूस होती है, कई सारे बच्चों को यहाँ पर मटेरियल कौन सा सॉल्व करना है सही तरीके से पता नहीं होता है।
So in that scenario Unacademy subscription is I guess the right choice for a lot of students, क्योंकि यहाँ पर आपको अफोर्डेबल प्राइसेस में इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ में कनेक्ट होने के लिए मिलता है। आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज का एक एडवांटेज मिलता है, आपको डाउट लिंक सेशंस का एडवांटेज मिलता है, and that is what is giving such amazing results from Unacademy subscription platform as well. आप यहाँ पर जो है अपने सब्सक्रिप्शन को अगर लेना चाहते हैं तो समीर लाइव के साथ में आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलेगा और आप यहाँ पे जो है प्लस और आइकॉनिक में से सिलेक्ट कर सकते हैं और फर्दर ये बता सकते हैं कि आपको कितने समय की पढ़ाई यहाँ पर अभी और करनी है, ठीक है। आप यहाँ पे 1 साल, 2 साल, 1.5 साल का भी मेरे ख्याल से यहाँ पर सब्सक्रिप्शन आपके पास में अवेलेबल होता है, ठीक है। So with that basic information let us start our today's discussion. Geometric progression का डिस्कशन बच्चों हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन जो बच्चे यहाँ पर रेगुलर है उनको पता होगा कि हमारे पास में अभी एक होमवर्क क्वेश्चन डिस्कस करने के लिए, and I am planning to discuss it beforehand only, क्योंकि हमारे यहाँ पर जब geometric progression स्टार्ट हो जाएगा तो हम यहाँ पर और कुछ जो है पढ़ना नहीं चाहेंगे। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन को पहले यहाँ पर जो है पूरी तरह से खत्म कर दिया जाए, ठीक है। ऑलराइट, सो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में हमारे पास कई सारी प्रॉपर्टीज थी, उसमें से एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी जो हमने डिस्कस करी थी उससे रिलेटेड सवाल मैंने आपको होमवर्क में दिया था। कई सारे बच्चों ने ऑलरेडी इसका करेक्ट आंसर दे दिया है and I am very happy to see कि आपको यहाँ पर जो है कंसेप्ट जो बताए जा रहे हैं वो पहली ही बार में अप्लाई करते भी आ रहे हैं। So that is a big plus, क्योंकि कई सारे बच्चों को यहाँ पर जो है कंसेप्ट 2-3 बार समझने पड़ते हैं, बहुत बार क्लास इलस्ट्रेशन देखना पड़ते हैं, तो उनको पता चलता है कि जो हमने फॉर्मूला पढ़ा है, जो हमने आइडिया डिस्कस किया है, उसको कैसे अप्लाई किया जाता है, ठीक है। बट अगर आप जल्द से जल्द इस बात को समझ जाते हो, है ना, ज्यादा कुछ मेहनत की अगर आपको यहाँ पे एप्लीकेशन वाला भी अगर थॉट डेवलप हो रहा है, then I guess you are already way ahead of your competition. बस लेकिन यहाँ पर अपनी प्रैक्टिस जारी रखें सारे बच्चे। यहाँ पर आपके पास में जो सिग्मा के फॉर्मेट में वैल्यू दी हुई है, I don't think कि अब किसी को भी यहाँ पर सिग्मा से डर लगता होगा अगर वो रेगुलर है, क्योंकि हमने यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री से ही सिग्मा और पाई जैसे नोटेशंस को डील करना सीखना स्टार्ट कर दिया है। हमने सिग्मा का जो अंडरस्टैंडिंग है अपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाले चैप्टर में भी इस्तेमाल ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है। सो ये जो बेसिकली आपके पास में एक्सप्रेशन है, इसको सबसे पहले हमने क्या करना सीखा है, ओपन करके लिखना सीखा है, है ना। कभी भी आपको अगर डाउट हो तो ओपन करके लिख लिया करो कि यहां पर ये बोलना क्या चाह रहा है। अगर आप यहां पर जे की वैल्यू एक एक करके सब्स्टिट्यूट करोगे तो आपके पास यहाँ पे आंसर जो निकल कर आ रहा है that is 693। मतलब यहां पर आपके उसमें बनेगा क्या, जे की वैल्यू 1 डालोगे तो आपके उसमें A1 बनना चाहिए, जे की वैल्यू 2 डालोगे तो आपके उसमें A2 बनना चाहिए, जे की वैल्यू 3 डालोगे तो A3 बनना चाहिए। ऐसे करते करते आप कहां तक जा रहे हो, 21 तक जा रहे हो, और ये आपके पास में 693 आंसर जनरेट कर रहा है। मतलब ये सम है कुछ नंबर्स का, लेकिन उन नंबर्स में यहाँ पे खास बात जो आपको क्वेश्चन में दी हुई थी वो क्या थी कि वो एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है ये सारे नंबर्स। अगर ये सारे नंबर्स आपके अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में हैं तो क्या मैं सम का फॉर्मूला लगा के इसको थोड़े कंप्रेस तरीके से अच्छे तरीके से लिख सकता हूं, है ना। कंप्रेस तरीका तो ये भी है, लेकिन ये क्या है, कन्वीनियंट नहीं है इक्वेशन सॉल्विंग के पर्सपेक्टिव से। मैं यहां पर इसको अगर कन्वीनियंट तरीके से लिखना चाहूं तो मैं यहां पर क्या बोल सकता हूं कि ऐसा करते हैं, इसको n/2 into first term plus last term के मदद से कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो n/2 N by 2, number of terms कितनी है मेरे पास में 21, n by 2 into first term plus last term, अगर मैं यहां पर करता हूं तो a1 plus a21 लिखा जा सकता है and that will give me 693। 693 और यहां पे 21 आपका कैंसिल होना चाहिए। एक बार सारे बच्चे एक बार जल्दी से देख लें कि क्या यूज करने से ये कैंसिल आपका हो रहा है। I guess ये 33 से कैंसिल हो जाएगा। आप यहाँ पे 2 स्टेप प्रोसेस इस्तेमाल कर ले, पहले 7 से कैंसिल कर लेना, उसके बाद में 3 से कैंसिल कर लेना, तो आपके उसमें यहाँ पर 33 बचना चाहिए। 2 अगर आप यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपके उसमें ओवरऑल यहाँ पर आंसर निकलेगा 66 के बराबर। A1 plus a21 हमारे पास में 66 है। This is the kind of information which is usable. हमें जो इंफॉर्मेशन इनिशियली सिग्मा के फॉर्मेट में दी हुई थी वो इतनी यूजेबल नहीं थी। इंफॉर्मेशन वो और ये एग्जैक्टली सेम है, है ना, ये इंफॉर्मेशन एग्जैक्टली सेम है क्योंकि हमने उसी इंफॉर्मेशन को सिंप्लीफाई किया है, लेकिन इसको मैं आगे यूज कर सकता हूं, ठीक है। तो इसको हम इक्वेशन बना के रख लेते हैं अपने साथ में। अब देखते हैं कि उसने पूछा क्या है। उसने पूछा है कि आप इस सिग्मा का वैल्यू निकाल के बताओ। तो फिर से हमारा जो मेन आइडिया होना चाहिए वो क्या है कि हम इस सिग्मा को पहले समझ तो ले कि क्या है। तो हमारा सिग्मा एक बार जो है नेक्स्ट पेज पे लिख लिया जाए, a2i plus 1 ऐसा आपका सबस्क्रिप्ट है, और यहां पर आपका जो आई का वैल्यू है वो जाता है 0 से लेके 10 तक, ठीक है। तो अगर मैं इस चीज को ओपन करूंगा तो मेरे पास में क्या आएगा, मेरे पास में 0 डालने पर a1 आएगा, लेकिन जब मैं यहां पे 1 डालूंगा तो मेरे पास में a3 बन रहा है। देखो सारे बच्चे यहां पे ध्यान से, ठीक है, यहां पे 1 डालोगे तो कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। अगर आप यहां पे 2 डालोगे, है ना, 2 डालोगे तो इसके अंदर क्या बनेगा, a5 बनेगा, और ऐसा ये आगे बढ़ते रहेगा। लास्ट में जब आप 10 डालोगे तो आपको a21 finally मिलने वाला है। मतलब यहां पर जो ऑड सबस्क्रिप्ट वाले टर्म्स हैं बस उनका ही एडिशन इसको चाहिए, बस ऑड सबस्क्रिप्ट वाले जो आपके टर्म्स हैं उनका ही एडिशन इसको चाहिए, बाकी बीच वाले टर्म्स इसको नहीं चाहिए। ऐसा आप यहां पर बेसिकली रियलाइज कर पा रहे हो, ठीक है। सो अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होना चाहिए, हमने यहां पर इसको मल्टीपल तरीके से आप इसको सोच सकते हो, है ना। लेकिन यहां पर क्योंकि हमने प्रॉपर्टीज के बाद में ये सवाल आपको दिया था तो मैं चाह रहा हूं कि यहां पर इसको प्रॉपर्टीज के थ्रू ही आपको सॉल्व करके बताऊं, ठीक है। अदरवाइज यहां पर आप जो है मल्टीपल वेज में सोच सकते हो कि इसका आंसर कैसे निकलना चाहिए, ठीक है। I am particularly trying to adopt an approach which looks like this. मैं यहां पर कहना चाहता हूं कि हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, जहां पर हमने बोला था कि sum of equidistant terms from beginning and end of an AP is always constant and that value is equal to the sum of the first and last term. Sum of equidistant terms from beginning and end of an AP is always constant and it is always equal to the sum of the first and last term. ये हमने एक प्रॉपर्टी लास्ट क्लास में पढ़ी थी। अगर आप यहां पर उस चीज को अप्लाई करते हो तो आप यहां पर ध्यान से देखो कि अगर आपको इतने सारे नंबर्स ऐड करने हैं तो मैं इनकी ग्रुपिंग कर सकता हूं अच्छे तरीके से। मैं यहां पर बोल सकता हूं कि मैं पहले A1 और A21 को ऐड करना चाहता हूं, rather than adding one by one. यहां पर मैं पेयर कर करके ऐड करना चाहता हूं A1 और A21 का सम, क्योंकि मुझे पता है ना A1 और A21 का सम मैंने अभी अभी यहां पर जो है 66 के बराबर निकाल के रखा हुआ है।
अब यहां पर जो नेक्स्ट आपका कॉम्बिनेशन क्रिएट हो रहा है, मैं A3 के साथ में बनाना चाहता हूं A19 का कॉम्बिनेशन, क्योंकि ये मेरी इक्विडिस्टेंट टर्म्स है। क्या आप ये रियलाइज कर पा रहे हो कि आपकी इक्विडिस्टेंट टर्म्स है? अगर आप यहां पे एक AP को देखोगे तो आपका जो A3 है वो थर्ड पोजीशन का टर्म है, और लास्ट से अगर आप थर्ड पोजीशन निकालना चाहोगे तो यहां पे लास्ट क्या है 21, A21, उसके पहले क्या आएगा सेकंड लास्ट टर्म A20, और थर्ड लास्ट टर्म आपका कौन सा आएगा A19। तो पीछे से थर्ड टर्म आपकी A19 है, आगे से आपकी थर्ड टर्म A3 है। तो ये आपकी इक्विडिस्टेंट टर्म्स है और इक्विडिस्टेंट टर्म्स का सम हमारा कांस्टेंट होता है और हमेशा फर्स्ट और लास्ट टर्म के सम के बराबर ही होता है। इसलिए इस कॉम्बिनेशन को भी मैं क्या लिख सकता हूं, 66 लिख सकता हूं। अब यहां पर मेरे ख्याल से आपको जो है एक फील आना स्टार्ट हो गई होगी। मैं यहां पर अब A5 के साथ में किसको ले लूंगा, A17 को ले लूंगा। और आप यहां पे सब्स्टिट्यूट का भी खेल थोड़ा सा नोटिस कर सकते हो। सब्स्टिट्यूट का गेम क्या है, इक्विडिस्टेंट टर्म्स के सब्स्टिट्यूट्स का सम हमेशा 22 बन रहा है। देखो यहां पे ध्यान से, 1 और 21 22 बन रहा है, 3 एंड 19 22 बन रहा है, 5 एंड 17 ये भी इक्विडिस्टेंट टर्म्स है फ्रॉम बिगिनिंग एंड एंड, तो इनके सब्स्टिट्यूट का सम भी यहां पर 22 बन रहा है। ठीक है, तो now it will become very very easy for us to pair things together, क्योंकि हम यहां पे सब्स्टिट्यूट में 22 सम क्रिएट कहां पे हो रहा है वो हम यहां पे नोटिस कर सकते हैं। ठीक है, फिर से ये इक्विडिस्टेंट टर्म्स है आपकी, तो उनका सम 66 के बराबर होना चाहिए। A7 और A9 के साथ में भी बिल्कुल सेम चीज मैं करूंगा। यहां पर क्या हो जाएगा, ये 15 हो जाना चाहिए और ये आपका A13 हो जाना चाहिए। ठीक है, ये सारे के सारे हमारे 66 के बराबर वैल्यू जनरेट कर रहे हैं। लेकिन अब यहां पे ध्यान से देखो कि अगर मैं एक एक करके अपने और सब्स्टिट्यूट्स को बढ़ा रहा हूं तो मेरे पास में अभी एक और वैल्यू बचा है which is A11। A11 मेरे पास में यहां पर अभी वैल्यू बची हुई है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हो? A11 का पेयरिंग किसके साथ बनेगा? अगर आप यहां पर सब्सक्रिप्ट का एडिशन जो है वो 22 के बराबर होना चाहिए। अगर इस बात को सोचोगे तो A11 के साथ के आपको A11 का ही पेयरिंग करना पड़ेगा, A11 के साथ में आपको A11 का ही पेयरिंग करना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन हमारे पास में दो A11 थोड़ी ना है, हमारे पास में इस पर्टिकुलर सीक्वेंस में एक ही A11 है। तो हम यहां पे दूसरा लॉजिक भी लगा सकते हैं। हमने एक और प्रॉपर्टी लास्ट क्लास में पढ़ी थी कि आपका AP का कोई सा भी टर्म जो होता है वो उससे इक्विडिस्टेंट टर्म्स का एवरेज होता है। A11 जो है, आप यहां पे ध्यान से देखो, वो 21 और A1 से इक्विडिस्टेंट है। ठीक है, आप अगर A11 से 10 कदम आगे जाओगे तो आपको A21 मिलेगा, 10 कदम पीछे जाओगे तो आपको A1 मिलेगा। मतलब A11 जो है बिल्कुल बीच में बैठा हुआ है A1 और A21 के कंपैरिजन में। और इसलिए यहां पर हमारी जो दूसरी प्रॉपर्टी थी कल के लेक्चर में, उसको अगर मैं अप्लाई करूं तो यहां पर मैं बोल सकता हूं कि यह पक्के से आपका A1 plus A21 का एवरेज होना चाहिए, A1 और A21 का एवरेज होना चाहिए, और इस वजह से आपको इसका वैल्यू कितना मिलेगा, इसका वैल्यू आपको 33 मिलेगा। सो हमें जो यहां पर फाइंड करना है सम, हमने बेसिकली उसके अलग अलग टुकड़े फाइंड कर लिए हैं, है ना। 1 2 3 4 5, 5 इक्वल टुकड़े हैं और एक और टुकड़ा हमारे पास में 33 के बराबर निकल कर आया है। इन सभी का एडिशन तो पूछा गया है, इन सभी का एडिशन ही मुझे अल्टीमेटली पूछा गया है। तो यहां पर मैं ऐसा लिख सकता हूं, सिग्मा a 2i plus 1, i की वैल्यू 0 से लेके 10 तक कितना हो जाना चाहिए, 5 तो हमारे पास में 66 है और उसके बाद में एक 33 भी मेरे पास में है, ठीक है। सो 5 6 0 हो जाएगा, 6 3 3 हो जाएगा और 33 और आ रहा है, ठीक है। 363 हमारे पास में यहाँ पे फाइनल आंसर बनना चाहिए। एग्री करते हैं सारे बच्चे 363 के साथ में, सी आंसर के साथ में एग्री कर रहे हैं? यस, क्लियर हो गया? यस, बहुत बढ़िया। चलो सर सब 33 हैं? नहीं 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 नहीं, सब इंडिपेंडेंटली वैल्यूज 33 के बराबर नहीं हैं, सारी की सारी वैल्यूज इंडिपेंडेंटली 33 के बराबर नहीं है, ठीक है। इन दोनों का सम आपका 66 के बराबर है, but that does not mean कि यहां पर ये दोनों वैल्यू आपकी 33 के बराबर है, ठीक है, ऐसा नहीं है। लेकिन A11 हमारे पास में डेफिनेटली एक ऐसा टर्म आ रहा है जिसकी एक्चुअल वैल्यू 33 के बराबर है, based on the information that we have in this question, ठीक है। और सो ये प्रॉपर्टीज वाले क्वेश्चन जो है काफी अमेजिंग होते हैं। आपने अगर प्रॉपर्टीज लगाना सीख लिया तो आपके कई सारे बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन सॉल्व होना स्टार्ट हो जाएंगे। और अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का discussion which will be for geometric progression. Geometric progression हो सकता है कि कुछ बच्चों ने फिर से जूनियर क्लासेस में पढ़ा हुआ होगा, हो सकता है, है ना, लेकिन मोस्टली तो मुझे लगता है कि geometric progression यहां पर जो है मेजॉरिटी ऑफ the जनता जो है 11वीं क्लास में पहली बार ही पढ़ रही होगी, ठीक है। So let us begin something new in today's session, ठीक है। सो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का भाई है बेसिकली ये, ठीक है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में हम अपना सीक्वेंस कैसे जनरेट कर रहे होते हैं, कोई भी एक नंबर पकड़ लेते हैं फर्स्ट टर्म और उसके अंदर एक सेम क्वांटिटी बार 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 ऐड करते जाते हैं, तो हमें अपना एक सीक्वेंस जनरेट होते हुए जो मिलता है उसको हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बोलते हैं। यहां पर आपको क्या करना है, instead of adding a constant number आप क्या करो, उस कांस्टेंट नंबर को मल्टीप्लाई करते जाओ। आप क्या करो, उस कांस्टेंट नंबर को मल्टीप्लाई करते जाओ। अगर आप ऐसा करते हो तो आपके उसमें जो सीक्वेंस जनरेट होता है उसको हम geometric progression बोलते हैं, ठीक है। सो यहां पर कहना क्या चाहते हैं, इतना बड़ा सा पढ़ के परेशान मत हो जाना, बेसिक सी यहां पर जो बुकिश डेफिनेशन होती है वो लिखी हुई है यहाँ पे, ठीक है, और कुछ नहीं है। GP is a sequence, obviously it is a sequence of numbers whose first term is non zero. Now this is important कि आप अपने फर्स्ट टर्म को जीरो नहीं ले सकते। आपने सोचो यहाँ पे, आप यहां पर क्रिएट करना चाहते हो अपना sequence by multiplying a constant number. आपने फर्स्ट टर्म ही अगर जीरो ले लिया और उसमें अगर आप कुछ भी मल्टीप्लाई कर रहे हो, let us से 2 मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो अगला नंबर जीरो ही आएगा, फिर जीरो ही आएगा, फिर जीरो ही आएगा। तो ये बेसिकली हम जो है इस चीज को geometric progression नहीं मानते हैं। This is not a geometric progression. हम यहां पे अपना स्टार्टिंग वैल्यू कभी भी जीरो नहीं लेंगे, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे सारे बच्चे, थ्योरेटिकल पॉइंट है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
इसको अलग से जो है कलरिंग कर दिया जाए, I guess this is important for us, ठीक है। And what else, and each of the succeeding terms is equal to the preceding term multiplied by a constant. और ये जो कांस्टेंट आप मल्टीप्लाई करते हो, इस बार इसका नाम हम बोल रहे हैं कॉमन रेशो। पिछले बार हमने नाम रखा था अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के केस में कॉमन डिफरेंस, जिसको हमने डी से डिनोट किया था। इस बार हम कॉमन रेशो नाम दे रहे हैं, जिसको हम आर से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। क्यों ऐसा हो रहा है, हम इसको कॉमन रेशो नाम क्यों दे रहे हैं? यहां पर ध्यान से देखो, एक एग्जांपल के थ्रू आपको जो है बात समझ में आ जाना चाहिए। अगर मैं यहां पर अपना सीक्वेंस स्टार्ट करता हूं 1 से और मैं यहां पर बार बार 2 मल्टीप्लाई करने की कोशिश करूं, अगर मैं हर बार इसके अंदर 2 मल्टीप्लाई करने की कोशिश करूंगा तो 1 के बाद में क्या बनेगा, 2 बनेगा, 2 के बाद में क्या बनेगा, 4 बनेगा, 4 के बाद में 8 बनेगा, 8 के बाद में 16 बनेगा, है ना। इस तरह से आपकी गाड़ी आगे बढ़ते रहेगी। तो ये जो आपके पास में सीक्वेंस क्रिएट हुआ है, क्योंकि ये कांस्टेंट वैल्यू को मल्टीप्लाई करके क्रिएट हुआ है, इसलिए इसका नाम geometric progression है। आगे से आपको ये बताते आ जाना चाहिए, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, क्योंकि इस बार हमने सीक्वेंस जनरेट किया है by multiplying a constant number, इसलिए जब मैं यहां पे कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स का रेशो लेता हूं, जब मैं कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स का रेशो लूंगा तो मुझे रेशो हर बार देखो कितना मिल रहा है, 2/1 करके 2 मिल रहा है। कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स का रेशो 4/2 करके भी 2 ही मिल रहा है। कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स का रेशो 8/4 करके भी 2 ही मिल रहा है। तो ये जो हम नंबर बार बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं, it makes a lot of sense कि हम इसको कॉमन रेशो नाम दें, और क्योंकि कॉमन रेशो है इसलिए हम इसका जो सिंबल है वो आर क्रिएट कर रहे हैं। क्लियर हो गया सारे बच्चों को? ऑलराइट, चलो बहुत बढ़िया। हमारे पास में यहां पर जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है geometric progression की वो तो यहां पर डेवलप हो चुकी है। लेकिन अब यहां पर हम अगर अपने geometric progression को एक जनरल तरीके से लिखना सीख जाएंगे तो ज्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो हमें यहां पर पता है कि कभी भी अगर मैं अपना सीक्वेंस जो है जनरलाइज्ड वे में लिखना चाह रहा होता हूं तो मुझे यहां पर अपनी फर्स्ट टर्म को कुछ ना कुछ तो मानना पड़ेगा। जैसे कि यहां पर मैंने माना ना खुद से कि हाँ मैं 1 से स्टार्ट करना चाह रहा हूं, कहीं और से भी स्टार्ट कर सकता हूं, लेकिन मैंने स्टार्ट 1 से करने का सोचा, ठीक है। तो मेरे पास में फर्स्ट टर्म हमेशा होना चाहिए। तो हम यूजुअली अपनी फर्स्ट टर्म को अभी भी क्या ले रहे हैं, ए से ही डिनोट कर रहे हैं। वो यहां पर नोटेशन कंटिन्यू करें तो हमें दिक्कत नहीं है, है ना। यहां पे डी फिर से बोलना थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा था, तो ए और डी के कॉम्बिनेशन की जगह हम यहाँ पे अब ए और आर का कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करने वाले हैं to express our geometric progression, ठीक है। तो ए है हमारे पास में जो हमारी स्टार्टिंग वाली टर्म है, और आर है हमारे पास में वो नंबर जो हम बार बार मल्टीप्लाई करना चाहते हैं। तो अगर मैं यहां पे अब आर अगर कांस्टेंट नंबर मल्टीप्लाई करना चाहता हूं तो अगला टर्म क्या बनना चाहिए मेरा, ए आर बनना चाहिए। और उसके बाद में अगर मैं फिर से आर मल्टीप्लाई करूंगा तो ए आर स्क्वायर बनना चाहिए, फिर ए आर की पावर 3 बनना चाहिए, ए आर की पावर 4 बनना चाहिए, और ये आगे जाते जाएगा, ये आगे मेरा जाते जाएगा, ठीक है। तो अगर कभी भी आपको जरूरत पड़ती है कुछ नंबर्स geometric progression में लिखने की, तो आप ये आइडिया इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, कि हाँ A, A R, A R square, A R cube, A R की power 4 are definitely in geometric progression, है ना, क्योंकि हमने यहां पर मल्टीप्लाई कर करके अपना सीक्वेंस जनरेट डेफिनेटली किया हुआ है, ये हमें दिखाई दे रहा है।
तो हाँ, यहां पे क्या जस्ट बाय ऑब्जर्वेशन, जैसे हमने कल के लेक्चर में, परसों के लेक्चर में किया था, है ना, जैसे हमने लेक्चर नंबर 1 में किया था, क्या किया था, हमने अपने जनरल टर्म को डायरेक्टली ऑब्जर्व ही कर लिया था, ठीक है। तो क्या यहां पर भी आप ऑब्जर्व करके मुझे बता सकते हो कि आपका जनरल टर्म कैसे रिप्रेजेंट होगा? आपका जनरल टर्म कैसे रिप्रेजेंट होगा? आपको यहां पर ऑब्जर्व करने का तरीका एक बार फिर से बता देता हूं। ये बच्चों आपका टर्म नंबर 1 है क्योंकि ये फर्स्ट पोजीशन का टर्म है, ये आपका टर्म नंबर 2 है, ये आपका टर्म नंबर 3 है, ये आपका टर्म नंबर 4 है, ये आपका टर्म नंबर 5 है। तो आप यहां पर पैटर्न ये नोटिस करो कि हर एक टर्म के अंदर आपको एक तो a मिल रहा है और उसके मल्टीप्लीकेशन में r की पावर चेंज हो रही है। अब वो जो r की पावर है वो पोजीशन ऑफ टर्म से एक कम है, ये दिखाई दे रहा है सर बच्चों? पोजीशन आपकी जो भी है टर्म की उससे एक कम पावर आपके r की आपने इस्तेमाल करना चाहिए, ये हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसका कोई अलग से प्रूफ नहीं है, आप यहां पे ऑब्जर्व कर रहे हो और बता रहे हो क्या कि आपका यहां पर जो फॉर्मूला बनना चाहिए जनरल टर्म का in case of geometric progression वो क्या होना चाहिए, Tn is equal to a into r की पावर n minus 1, क्योंकि यहां पर मैंने सबस्क्रिप्ट में n लिखा है तो r की पावर मेरी n से एक कम होना चाहिए, ठीक है। क्लियर हो गया, इसको लिख लें सारे बच्चे। ये आपका जनरल टर्म का फॉर्मूला है जिसको हम भरपूर इस्तेमाल आज के लेक्चर में करने वाले हैं, ठीक है। दिख गया, a into are की पावर n minus 1। All right, तो इसी के साथ में हम इसका मतलब क्वेश्चंस के ऊपर आ सकते हैं सीधे। थ्योरी देखें, मैथ्स में यहाँ पे ये अच्छी बात होती है ना कि थ्योरेटिकल डिस्कशन बहुत ही मिनिमल होते हैं, हमें क्वेश्चन पे ही बेसिकली जंप कर जाना होता है और क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। फॉर्मूला लिख लो पहले सारे बच्चे, Tn is equal to a into r की पावर n minus 1, simple एकदम, Tn is equal to a into r की पावर n minus 1। तो ये वाला सवाल सॉल्व करते हैं सबसे पहले। Every term of a GP is positive, all right. अच्छा, अगर हर एक टर्म यहां पे पॉजिटिव है तो यहां पर क्या मैं ये कमेंट कर सकता हूं कि इसके अंदर जो हमने फर्स्ट टर्म सोचा होगा और जो हमने कॉमन रेशो सोचा होगा दोनों ही पॉजिटिव होंगे? एक बार देखते हैं। चलो ये सवाल जो है हमें थोड़ा सा एक अच्छा है ना गाइडेंस दे रहा है कि हमने एक दो एग्जाम्पल geometric progression के और देखने चाहिए, ठीक है। अगर मैं यहां पर स्टार्टिंग पॉइंट जो अपना सिलेक्ट कर रहा हूं, अगर मैं वो -1 कर लेता और अब अगर मैं इसके अंदर 2 बार बार मल्टीप्लाई कर रहा होता तो क्या होता, मेरे पास में सारे के सारे टर्म्स नेगेटिव बन गए होते, है ना। यहां पर मेरे पास में 2 मल्टीप्लाई करके -2 आया होता, फिर 2 मल्टीप्लाई करके -4 आया होता, फिर -8 आया होता, और इस तरीके से आपके सारे के सारे जीपी के टर्म्स नेगेटिव हो गए होते।
लेकिन इंस्टेड ऑफ that अगर मैं अपना स्टार्टिंग पॉइंट 1 ही रखूं, लेकिन अगर मैं अपने कॉमन रेशो को नेगेटिव कर दूं, ऊपर वाले में क्या किया था हमने, ए को नेगेटिव किया था लेकिन आर आपका पॉजिटिव था, आर की वैल्यू 2 है ऊपर वाले एग्जाम्पल के अंदर, ठीक है। यहां पर मैं अलग से मेंशन भी कर देता हूं, आपका जो पहला वाला एग्जाम्पल लिखा है उसके अंदर ए की वैल्यू आपकी -1 है लेकिन आर की वैल्यू +2 है, ठीक है, ऑलराइट। बट अगर आप यहां पे स्टार्टिंग तो 1 से करो लेकिन आर की वैल्यू को आप यहां पे अब -2 कर दो, तो देखो यहां पर अब क्या होगा। अगर आप r की वैल्यू को -2 कर दोगे तो यहां पर तो आपके उसमें -2 आएगा, लेकिन अब -2 में जब आप -2 मल्टीप्लाई करोगे तो आपको +4 मिलेगा, -4 में -2 मल्टीप्लाई करोगे तो -8 मिलेगा, -8 में -2 मल्टीप्लाई करोगे तो +16 मिलेगा। तो यहां पर आपको अल्टरनेट प्लस माइनस प्लस माइनस वाली टर्म्स मिल सकती है, ठीक है। बट अगेन कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है, ये भी एक वैलिड जीपी है, ये भी एक वैलिड जीपी है, और जैसे कि हमने पीछे एग्जाम्पल लिखा था ये तो ऑब्वियसली हमारी एक वैलिड जीपी है ही, ठीक है। तो हमारा जो कॉमन रेशो है इसका मतलब वो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है, ठीक है। साथ ही साथ यहां पर एक बात और समझ लूं कि हमारा कॉमन रेशो जो है वो फ्रैक्शन भी हो सकता है। अगर आपने 1 से स्टार्ट किया है और आप यहां पे हाफ मल्टीप्लाई करना स्टार्ट कर दो तो आपके इसमें 1/2 आएगा, 1/2 के बाद में 1/4 आएगा, 1/4 के बाद में 1/8 आएगा। तो आपके सीक्वेंस इस तरह के भी हो सकते हैं। ये भी आपका एक geometric progression है जहां पर आपका r का वैल्यू 1/2 है, मतलब एक फ्रैक्शन है, ठीक है। R का वैल्यू आपका 1/2 है, यहां पर r का वैल्यू आपका -2 है, ठीक है। तो इस तरह के कोई भी वैल्यूज आप अगर लेते हो तो चलता है, लेकिन क्या नहीं चलेगा, जीरो नहीं चलेगा। क्या नहीं चलेगा, जीरो नहीं चलेगा। हम यहां पे कॉमन रेशियो को जीरो कभी भी नहीं लेते हैं। क्लियर हो गया सारे बच्चों को? Alright, great. सो ये वाले सवाल के ऊपर वापस आते हैं। ये वाले सवाल में लिखा है every term of a GP is positive. Every term is positive मतलब हमने यहां पे स्टार्टिंग में भी पॉजिटिव नंबर ही लिया होगा और हम मल्टीप्लाई भी पॉजिटिव नंबर ही कर रहे होंगे। ये बेसिकली हमें अभी जो है समझ में आ रही बात, ठीक है। And also every term is the sum of the two preceding terms. Every term is sum of the two preceding terms, ऐसा यहां पे दिया हुआ है, ठीक है। Then the common ratio of the GP should be how much. अब यहां पर आप जनरल टर्म से भी सवाल को कर सकते हो, but I would still recommend कि हमने यहां पर जो है इसको सिंप्लीफाइड तरीके से करने की कोशिश करना चाहिए। अगर मैं यहां पर अपने तीन टर्म्स देखूं, है ना, तो यहां पर geometric progression में मैं अपने तीन टर्म्स कैसे मान सकता हूं, A, AR and AR square. क्या ये तीन नंबर्स जीपी में हैं आपके? अगर ये तीन नंबर्स आपके जीपी में हैं तो according to this particular question आपको क्या कंडीशन दी हुई है कि आपका ये जो एक पर्टिकुलर नंबर है वो इसके पहले वाले दोनों नंबर्स का सम होना चाहिए, ऐसा आपको गिवन है। ये सुनो एक बार इंग्लिश पढ़ लो, इंग्लिश समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इंग्लिश समझ में आ रहा है सर बच्चों को? Every term of a GP is positive, every term of a GP is positive and every term is the sum of the two preceding terms, ठीक है। Every term is sum of the two preceding terms.
तो हम यहाँ पर अपनी इक्वेशन कैसे बना सकते हैं, है ना, हम अपनी इक्वेशन बना सकते हैं कि a r square is basically a plus a r। तो यहाँ पर a तो आपका कैंसिल हो जाएगा और आपके पास में क्वाड्रेटिक इक्वेशन आने वाली है r के अंदर। इससे सिंपल सवाल आपसे कोई क्या पूछेगा, आप यहाँ पे a को कैंसिल कर दो और आपके इसमें आएगा r। देखो a का वैल्यू जीरो तो हो नहीं सकता, जीपी का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, a का वैल्यू जीरो नहीं हो सकता, यहां पर हम इसको कैंसिल डेफिनेटली कर सकते हैं। हमारे पास में यहां पर अब जो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ रही है, लेकिन क्वाड्रेटिक इक्वेशन के हमारे पास में दो आंसर्स आएंगे। Let us see if we can accept both of those, या हमें किसी एक को रिजेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, अगर मैं सारी चीजें लेफ्ट हैंड साइड में लेके आता हूं तो मेरे पास में यहां पर आर के जो आंसर्स निकल कर आते हैं वो क्या है, minus b plus minus under the root b square minus 4ac upon 2a। तो यहां से मेरे पास में एक जो आंसर आ रहा है वो पॉजिटिव are है और एक आंसर मेरे पास में नेगेटिव are निकल कर आ रहा है। ठीक है, एक मेरे पास में जो वैल्यू निकल रही है आर की that is 1 minus root 5 upon 2, और एक वैल्यू मेरे पास में निकल रही है r is equal to 1 plus root 5 upon 2। Now since it is given in the question कि आपके यहाँ पे जो सारे के सारे नंबर्स हैं वो पॉजिटिव हैं, इसलिए आपको ये नेगेटिव वाला जो नंबर है आर उसको रिजेक्ट करना पड़ेगा और पॉजिटिव के साथ में आप अपना फाइनल आंसर यहां पर रिपोर्ट करके कितना बताओगे, आप बी आंसर यहां पर फाइनली बताओगे। क्लियर हो गया, सिंपल है। आपको अगर यहां पे बस ये भी लिखते आ गया है जीपी में, आप यहां पे आप क्वेश्चंस करना स्टार्ट एक्चुअली कर सकते हो। ठीक है, yes, let us do one more question. ये वाला सवाल लेकिन सही, सही बताओ कि आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया, ठीक है, क्योंकि अगला सवाल काफी आपको अच्छा लगेगा सॉल्व करके। यस, क्योंकि अगला सवाल जो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं काफी सिमिलर सवाल है। यहाँ पर जो हमने आइडिया आपको दिखाया है, है ना, a a r a r square तरह से हम यहाँ पर अपने टर्म्स को मान सकते हैं। बिल्कुल वैसा ही कुछ यहाँ पर जो है एक्सपेक्टेड था इन JEE main 2020 जो भी जस्ट लेटेस्ट यहाँ पर जो आपका कंप्लीट हो चुका है, ये सवाल आपसे पूछा गया था। अब यहां पर आप देखोगे कि आपके अब जो है धीरे धीरे हमने लास्ट जो हमारे लेक्चर्स थे उसके अंदर भी मिक्स प्रॉब्लम्स करना स्टार्ट कर दिए हैं। ठीक है, क्योंकि अब हमारे पास में कंटेंट आ रहा है जिसको मिक्स किया जा सकता है। ठीक है, हम जो पहला ही चैप्टर पढ़ रहे थे उसके अंदर मिक्स ऑब्वियसली चीजें नहीं हो सकती थी। So things are getting interesting, है ना, day by day. JEE main में लेकिन ये सवाल आया तो बहुत आसान सवाल है। अगर आपको यहाँ पर अपना बस जो जीपी का बेसिक आइडिया है वो भी अगर पता है और आपको क्वाड्रेटिक की इक्वेशन पता है, then you can basically solve this question very easily. देखते हैं यहां पर क्या दिया हुआ है। पहली बात तो हमारे पास में इंफॉर्मेशन है कि हमारे पास में दो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हैं। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारे पास में x square minus 3x plus p equal to 0, और हमें पता है कि इसके रूट्स अल्फा कॉमा बीटा है। अगर अल्फा बीटा इसके रूट्स हैं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में ये तो मेरे ख्याल से अब सबको याद हो ही गया है कि हम अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू बिना दिक्कत के बता सकते हैं कितना होगा इस केस में, 3 के बराबर होगा, और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू कितना होगा इस केस में, p के बराबर होगा। ठीक है, और ऐसे ही मेरे पास में और एक इक्वेशन अवेलेबल है। What is the second equation that I have? मेरे पास में सेकंड इक्वेशन है यहाँ पे x square minus 6x plus q and वो यहाँ पर इक्वल टू 0 देता है जब आपके वैल्यूज होते हैं गामा और डेल्टा।
ठीक है, ये आपके बेसिकली रूट्स हैं फॉर the second equation. और यहां से फिर से मैं अपनी दो छोटी छोटी इक्वेशंस लिखना चाहूंगा। ऑब्वियसली गामा प्लस डेल्टा का वैल्यू यहां पे 6 के बराबर है, गामा इंटू डेल्टा का वैल्यू मुझे क्यू के बराबर पता है। सो ये तो हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का नॉलेज का इस्तेमाल हुआ, अभी तो हमने और कुछ किया ही नहीं यहाँ पे। Let alpha and beta be the roots of that equation and gamma and delta be the roots of this equation. अभी हमने क्वेश्चन इतना ही पढ़ा, लेकिन जब हम अपने क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं तो हमें समझ में आता है कि अच्छा alpha beta gamma delta form a GP, ये एक geometric progression के टर्म्स हैं, ये हमें पता चला। ठीक है, तो हम क्या यहां पर इनके नाम अब चेंज करके कुछ और रख सकते हैं? बिल्कुल रख सकते हैं, किसी ने मना थोड़ी किया है ना। तो मैं इनके नाम अब चेंज करने वाला हूं। मैं बोल रहा हूं कि अगर ये अपने चार नंबर जो अवेलेबल हैं, alpha beta gamma and delta, अगर ये हमें पता है कि ये geometric progression में है, तो क्यों ना हम इनके नाम geometric progression के लैंग्वेज में ही रखें। इसका नाम अगर मैं ए रखता हूं तो इसको मैं AR बोल सकता हूं, इसको मैं AR square बोल सकता हूं, और इसको मैं क्या बोल सकता हूं, AR cube बोल सकता हूं। ठीक है, जैसे ही मेरे पास में यहां पर नए नाम के साथ में अल्फा बीटा गामा डेल्टा आ रहे हैं, मैं अब अपनी जो इक्वेशंस है, छोटी छोटी इक्वेशंस, उनको फिर से अब मॉडिफाई करके लिख सकता हूं। ठीक है, in equation 1 what can I write? Using equation 1 what can I write? Alpha की जगह मैं यहां पर क्या डालना चाहता हूं, ए डालना चाहता हूं। बीटा की जगह मैं क्या डालना चाहता हूं, AR डालना चाहता हूं। ये आपका किसके बराबर दिया हुआ है, 3 के बराबर दिया हुआ है। और वैसे ही आप अगर यहां पर इक्वेशन 3 का इस्तेमाल करूं, है ना, ये दोनों मैंने पहले क्यों उठाए? ये दोनों मैंने पहले इसलिए उठाए हैं क्योंकि हमें इन इक्वेशंस में RHS की वैल्यूज पता है। ये 3 के बराबर है, 6 के बराबर है, ये तो हमारे P और Q वैसे भी अननोन्स है, इनको हम अभी नहीं छेड़ेंगे तो ज्यादा अच्छा है। ठीक है, तो मैं यहां पे अगर गामा प्लस डेल्टा की इक्वेशन यहां पर बनाता हूं तो गामा कितना है, AR square है, और डेल्टा कितना है, AR cube है, और ये वैल्यू आपकी 6 के बराबर है। इंटरेस्टिंगली आप अगर यहां पे are square common निकालोगे तो अंदर आपके पास में क्या बचेगा, A plus AR, yes और नो। इस इक्वेशन में आप एक छोटा सा चेंज करो, आप यहां पर बोलो कि आर स्क्वायर कॉमन निकाला है, आर स्क्वायर कॉमन निकालोगे तो अंदर आपके उसमें बचेगा a plus AR square, और ऊपर वाली इक्वेशन में देखो एग्जैक्टली इसी का वैल्यू हमारे पास है, a plus AR, sorry हाँ, <clears throat> are square हमने कॉमन निकाला ना, ए प्लस AR का वैल्यू हमारे पास में है, तो हम अगर यहां पे सब्स्टिट्यूट करते हैं तो हमारे पास में आर स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा। आर स्क्वायर का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारे पास में, 2 के बराबर। ठीक है, अब ये बढ़िया चीज है, मुझे आर स्क्वायर की वैल्यू पता चल गई है। सो ये मैं अब इस्तेमाल करना चाहता हूं अपने नेक्स्ट डिस्कशन में, which is कि मुझे क्या फाइंड करना है। मुझे फाइंड करना है यहां पे 2q plus p upon 2q minus p, है ना, क्योंकि मुझे q और p के इक्विवेलेंट एक्सप्रेशंस ऑलरेडी पता है। I am okay now, है ना, अब मुझे यहां पे ज्यादा टेंशन नहीं हो रही है। एक बार लेकिन तब भी सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं कि कैलकुलेशन में कहीं गड़बड़ तो नहीं हो रही। देखो जरा, now what I want to calculate is 2p नहीं 2q plus P upon 2q minus P। क्या मैं P और Q के वैल्यूज जानता हूं? यस। P के लोकेशन पे अल्फा बीटा, Q के लोकेशन पे गामा डेल्टा हम डाल सकते हैं, ठीक है। तो कितना हो जाएगा 2 times of gamma delta plus alpha beta, और नीचे आ जाएगा आपके पास में 2 times of gamma delta and minus alpha beta. और अब इनके नाम हमने ऑलरेडी जो है A और R के टर्म्स में जो रखे हुए हैं, अगर हम यहां पर रिप्लेस करेंगे तो आपको मैक्सिमम चीजें कैंसिल आउट होते हुए दिखनी चाहिए। जस्ट चेक this out, क्या आपको मैक्सिमम चीजें कैंसिल आउट होते हुए दिखाई दे रही हैं? सारे बच्चे बताएं। यस, जल्दी से करो, जल्दी से यहां पर आप वैल्यू डालो और देखो कि आपके कैंसिलेशन बढ़िया तरीके से हो रहे कि नहीं हो रहे। आपके उसमें गामा और डेल्टा का प्रोडक्ट कितना आएगा? गामा और डेल्टा का प्रोडक्ट आएगा आपके उसमें ए स्क्वायर are की पावर 5, ए स्क्वायर are की power 5। Alpha beta, alpha beta का वैल्यू कितना आएगा? ए स्क्वायर are. नीचे क्या सीन है? नीचे आपके पास में बस माइनस साइन का डिफरेंस है, ठीक है, बाकी आपके उसमें सब कुछ सेम है। तो ए स्क्वायर तो मेरे ख्याल से ऑलरेडी आपको दिख रहा है कैंसिल होते हुए, आपको यहाँ पे आर स्क्वायर भी, सॉरी are भी कैंसिल होते हुए दिख रहा है। ए स्क्वायर कैंसिल कर दो, आर कैंसिल कर दो, आपके उसमें क्या बचेगा? आपके उसमें बचेगा कुछ इस तरीके से 2 टाइम्स ऑफ are की power 4 plus 1 upon 2 into are की पावर 4 माइनस 1। और आर स्क्वायर की वैल्यू क्योंकि आपके पास में यहां पे 2 है, इसलिए आर की पावर 4 भी आप यहां पे अभी लिख सकते हो, ठीक है। तो आपका नॉलेज कितना चाहिए था यहां पे? मिनिमल, बिल्कुल मिनिमल नॉलेज अगर आपके पास में है, क्योंकि आप यहां पर यह सोचो कि ये तो आपको 10वीं क्लास से पता है, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू तो आपको 10वीं क्लास से पता है, ठीक है। तो ये इक्वेशन तो वहीं से बन गई थी। उसके बाद में आपको अभी यहां पर जो नया इंफॉर्मेशन मैंने दिया है वो अभी भी कोई बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन मैंने आपको दिया ही नहीं जीपी के बारे में। ये तो जीपी का बिल्कुल इनिशियल नॉलेज है कि हम अपने जीपी के नंबर्स को कैसे लिख सकते हैं, A, A R, A R square, A R cube, और इसी पे आपका पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। तो आप यहाँ पे अगर इस तरह के जो एपी और जीपी के इनिशियल लेक्चर्स में हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, अगर आप उनको कर लोगे तो JEE मेन तो भाई आप बहुत ही आसानी से, है ना, तोड़ के आगे निकल जाओगे। एडवांस के लिए आपको आखिरी तक पूरी प्लेलिस्ट को देखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको एडवांस निकालना है तो आपको आखिर तक लगे रहना पड़ेगा। बहुत अमेजिंग क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाले हैं अगर आप पूरा प्लेलिस्ट यहाँ पर अभी देखोगे तो। अभी क्रिएट नहीं हुई है, होगी क्रिएट। <laughs> अभी हम लेक्चर नंबर 3 पे हैं, देखते हैं यहाँ पर कितने लेक्चर हमें ओवरऑल लगते हैं to complete this particular chapter, ठीक है। 9:7 आपका बी आंसर यहां पर आ गया है। क्लियर है? बढ़ सकते हैं आगे। ओके, <clears throat> देखो यहां पर क्या हो रहा है, अरे जाने दो, मैं भी नहीं देख रहा, आप भी मत देखो। ऑलराइट चलो, so this is a good question यार, है ना। मतलब JEE मेन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं देखूं, है ना, क्योंकि मैं तो JEE मेन के अंदर जो है ज़्यादा उम्मीद करता नहीं हूँ वैसे, ठीक है, कि JEE मेन में जो है बहुत कुछ जो है सोचा जाएगा, लेकिन इन्होंने दो चैप्टर सोच लिए, है ना, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन सोच ली और एक यहाँ पे जीपी सोच लिए। मैं तो इसी में जो है काफ़ी खुश हूँ कि JEE मेन में कम से कम इतना तो भी पूछा गया, ठीक है। ऑलराइट, बट आंसर निकालना जो है बिल्कुल बेसिक काम था। ये वाला सवाल ट्राई करते हैं, चलो। In a GP, if m plus nth term be A and m minus nth term be B, then its mth term is how much? अब मैं ध्यान से देखो कि हम यहाँ पर जो बेसिकली एक के बाद एक के बाद एक क्वेश्चंस कर रहे हैं, आपने रियलाइज किया होगा कि पहले दो क्वेश्चंस करने में तो मुझे general term a into r की पावर n minus 1 लिखने की जरूरत भी नहीं पड़ी थी, तब भी दोनों क्वेश्चन सॉल्व हो गए थे। वो इतने बेसिक क्वेश्चन थे। यहां पर कम से कम मुझे जो है m plus nth term के लिए जनरल टर्म का फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है, तो थोड़ा इंप्रूव हो रहा है, यहाँ पर हमें जनरल टर्म का फॉर्मूला इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। यहाँ पर ये बोल रहा है कि टर्म नंबर m plus n, ठीक है, तो हम यहाँ पे Tn अगर लिखते आता है a into are की पावर n minus 1, ठीक है, तो ये भी हमें लिखते आना चाहिए। जो भी सबस्क्रिप्ट है r की पावर में उससे एक कम जाएगा, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि यहाँ पे इसने a पहले से इस्तेमाल किया हुआ है। So in such questions you can deviate a little, और यहां पर आप जो अपने फर्स्ट टर्म और कॉमन रेशियो है उनको स्मॉल a और स्मॉल r ना मानकर कैपिटल ए और कैपिटल आर मान लो, ठीक है, ताकि आपको यहाँ पे एकदम से जो है नया भी नहीं लगेगा एक्सप्रेशन और आप कंफ्यूज भी नहीं होंगे, है ना, क्योंकि यहाँ पर इसका आंसर स्मॉल a के बराबर दिया हुआ है। So we should not consider this है ना value as small a for sure, ठीक है। सो ये यहाँ पर मैं फॉर्मूला ही लगा रहा हूं, लेकिन स्मॉल की जगह कैपिटल यूज कर रहा हूं, ठीक है। A into are की power m plus n minus 1, ये मेरा m plus nth term का एक्सप्रेशन है। If capital A is the first term and capital R is the common ratio of this GP, जिसका डिस्कशन यहां पे इस क्वेश्चन में किया जा रहा है। यस और ये तो होगा a into are की पावर n minus 1 formula यहां पर मैंने अप्लाई किया, लेकिन इसका वैल्यू जो है m plus nth term का वैल्यू यहां पर जो है मुझे स्मॉल a के बराबर गिवन है। और वैसे ही टर्म नंबर m minus n की क्या कहानी है, टर्म नंबर m minus n अगर मैं लिखना चाहता हूं तो यहां पर जो है अब तो कोई बड़ी बात नहीं मेरे ख्याल से a into are की power m minus n minus 1 है कि नहीं, जितना भी सबस्क्रिप्ट है उससे एक कम आपका r का पावर होगा, और इसका वैल्यू आपको यहां पे स्मॉल b के बराबर गिवन है। तो अब यहां पर हम क्या करना चाह रहे हैं, कुछ तो करना चाह रहे हैं, क्या बोल रहा है ये, then its mth term is how much. तो mth term अगर आप यहां पे पहले बना के देख लोगे तो मेरे ख्याल से आपको ज्यादा बेनिफिट होगा कि हम कहां तक जाना चाहते हैं। तो mth term आपका बेसिकली होगा a into are की पावर m minus 1, है ना, ये आपको बेसिकली सॉल्व करके बताना है कितना होना चाहिए। सो अब ऑब्वियसली हमारे पास में रेड अवेलेबल इक्वेशंस है और ब्लू इक्वेशन का हमें आंसर निकालना है। रेड वाली इक्वेशन से आपको ब्लू वाली इक्वेशन तक जाना है। आप यहां पर देख सकते हो कि आपको जो यहां पे गिवन डेटा है उसके अंदर n है, जबकि जो चाहिए उसके अंदर n नहीं है।
इतना भी अगर देख लोगे तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप समझ में आ जाना चाहिए कि हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई करना चाहिए, क्योंकि जब हम यहाँ पे नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो पावर्स क्या हो जाती हैं, ऐड हो जाती हैं। अगर यहाँ पर पावर्स ऐड हो जाएंगी तो प्लस एन और माइनस एन कैंसिल हो जाएगा। That should be helpful. अगर आपको एंड रिजल्ट यहाँ पे अभी ओरली नहीं भी दिख रहा, वैसे तो ओरली दिख रहा है यहाँ पे, है ना, लेकिन अगर नहीं भी दिख रहा तो आपका ये थॉट प्रोसेस तो होना ही चाहिए कि हमने यहाँ पर इन दोनों को मल्टीप्लाई करना चाहिए। ठीक है, हमारे पास में इक्वेशन नंबर 1 है, हमारे पास में इक्वेशन नंबर 2 है, मुझे कहां तक जाना है वो मुझे पता चल गया, तो मैं यहाँ पे दोनों को मल्टीप्लाई कर रहा हूं। Equation 1 into equation 2 is what we want to do. ठीक है, तो क्या बनेगा यहाँ पर, a और a multiply होके a square बनेगा, और r की पावर this और r की पावर this दोनों ऐड हो जाएंगी पावर्स। दोनों पावर्स अगर ऐड होंगी तो हमारे पास में क्या बचेगा, लिख दूं डायरेक्टली 2m minus 2 बचेगा, 2m minus 2 बचेगा, और राइट साइड में ऑब्वियसली आपके पास में a into B आना चाहिए। आप अगर यहां पे ध्यान से देखोगे तो यहां पर आप पूरी तरह से 2 पावर कॉमन निकाल सकते हो। 2 पावर कॉमन निकाल के आपके पास में आएगा a into are की पावर m minus 1 और उसकी होल पावर 2, यस और नो। ठीक है, और यही तो आपको चाहिए, a into are की power m minus 1 is what we needed, a into r की पावर m minus 1, तो दोनों साइड अंडर रूट ले लो, a into are की पावर m minus 1, इसका मतलब क्या हो जाना चाहिए आपका रूट ऑफ ए बी हो जाना चाहिए। ठीक है, कौन सा आंसर आएगा, ए आंसर आएगा इसका। फिर क्लियर, बढ़ सकते हैं आगे, रूट ए बी, बहुत बढ़िया। <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन करो, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन is this, है ना। मतलब आपको यहाँ पे ये वाले सवाल में क्या करते आए, आपको जनरल टर्म का फॉर्मूला अप्लाई करते आए फाइनली एक क्वेश्चन में। ठीक है, इसके पहले वाले क्वेश्चन में तो अप्लाई करने की भी जरूरत नहीं पड़ी थी जनरल टर्म का, right. So let us do one more question. ये वाले सवाल में ट्राई करो क्या हो रहा है। Let A be the first term and B be the nth term of a GP, then you need to find P. P is the product of n terms. P is what? P is product of n terms. क्या करेंगे, लिख के देखते हैं। चलो, अभी मैंने आपको सम या प्रोडक्ट ऐसा अलग से जो है कोई फॉर्मूला तो बताया है नहीं ना, है ना। अब लेकिन मैं पूछ रहा हूं तो आप क्या ही कर सकते हो, आप लिख के देख सकते हो बस। If A be the first term and B be the nth term, है ना, A आपकी फर्स्ट टर्म है और B आपकी nth term है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं हमने इस बात को लिख लेना चाहिए। सो T1 हमारा A के बराबर है और T1 क्योंकि हमारा फर्स्ट टर्म क्योंकि A के बराबर है, then आपका जो Tn है which is given to be equal to B can be represented in terms of A, but I will also need R for that.
R मेरे पास में है नहीं तो मानना ही पड़ेगा ऑब्वियसली। मान लेते हैं कि ये जो जीपी का डिस्कशन चल रहा है उसका कॉमन रेशियो स्मॉल are के बराबर है, ठीक है। तो जैसे मैं ये बात मानता हूं मेरे पास में ऐसा कुछ इक्वेशन निकल कर आएगा, ठीक है। This is the first thing, this is the second thing, maybe this is the only thing which is important to us, maybe this is what we actually want to remember, है ना। क्वेश्चन में आगे कहने का इसको हम इस्तेमाल शायद करना चाहेंगे। P क्या है? P is the product of the n terms. आपके जो यहाँ पे n terms है उन सबको आपने मल्टीप्लाई कर दिया। चलो देखते हैं मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा। आपका टर्म नंबर 1 तो a है, टर्म नंबर 2 आपका AR बनेगा, टर्म नंबर 3 आपका AR square बनेगा, और आपकी कहानी आगे बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी और आप लास्ट टर्म तक जाओगे which is your nth term. N terms तक आपको यहां पर मल्टीप्लाई करते जाना है, प्रोडक्ट फाइंड करना है, तो उसका आंसर यहां पर आता है a into are की पावर n minus 1। तो अगर मैं यहां पर मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो हर एक ब्रैकेट के अंदर एक एक a है, मेरे पास में टोटल n terms है, मतलब n brackets हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर देखूंगा कि मेरे पास में कितना a का पावर बनेगा, सो a का पावर तो n बनेगा, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन r की पावर का क्या सीन है? R की पावर में क्या बनेगा? R की पावर में आप यहां पर देखो कि आपके उसमें सारी पावर्स ऐड होंगी। यहां पर आपका पावर 1 है, यहां पर 2 है, यहां पर 3 है, अगले वाले में जाते जाते n minus 1 तक आपको बेसिकली जाना है। सो आप अगर आगे बढ़ोगे तो आपको क्या मिलेगा? आपको एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन मिलेगा। और उससे ही बेहतर आप यहां पर क्या बोलना चाहोगे कि यार ये तो sum of first n natural numbers वाले फॉर्मूले से कैलकुलेट हो जाएगा, जो हमने अपने प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस किया है, ठीक है। तो हमारा इसका मतलब प्रोडक्ट का आंसर निकल कर आ रहा है अभी, ठीक है। प्रोडक्ट का आंसर में आपके उसमें a की पावर n तो है ही है, और r की पावर में आप बेसिकली 1 से लेके n minus 1 तक ही जाना चाहते हो, तो आपको जो फॉर्मूला है for up to n terms वो है n into n plus 1 upon 2। आप यहाँ पे n नहीं लेना चाहते, आप बेसिकली n minus 1 लेना चाहते हो, ठीक है। सो n की जगह n minus 1 डालोगे तो कितना हो जाएगा, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। तो ये जो आपका पूरा का पूरा सीक्वेंस है 1 से लेकर n minus 1 तक, है ना, फॉर्मूला अप्लाई करके आपके उसमें n की जगह n minus 1 डाल के आंसर जो निकल कर आ रहा है that is n minus 1 into n upon 2। ये सुन, ये हमारे पास में क्रिएट हो रहा है एक्सप्रेशन। यहां पर आप देखते हैं कि इसने पूछा क्या है, इसने तो p square पूछा था, तो हम स्क्वायर भी कर लेते हैं दोनों साइड। अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर करूंगा तो क्या होगा, p square, a की पावर में तो आपके पास में 2n आ जाएगा, और यहां पर क्या होने वाला है, r की पावर में ये जो डिनोमिनेटर में 2 है वो आपका हट जाएगा, वो आपका हट जाएगा, कैंसिल हो जाएगा स्क्वायर करने की वजह से। अब यहां पर आपको बस चीजें मैनिपुलेट करके देखना है कि यार कैसे यहां पर मैं अपना आंसर a और b के टर्म्स में पहुंचा सकता हूं।
ए और बी के टर्म्स में आपको अपना आंसर पहुंचाना है। बस इतने थॉट के साथ में अगर आप आगे मैनिपुलेशंस करोगे तो आपको अपना आंसर दिख जाना चाहिए। जैसे कि एक मैनिपुलेशन में यहां पर सोच पा रहा हूं कि ऐसा करते हैं कि n यहां पर भी है, n यहां पर भी है, इसको एक कॉमन पावर बना के अलग करते हैं, इसको पावर n ऐसा ब्रैकेट के ऊपर डाल देते हैं। अपार्ट फ्रॉम that मुझे यहां पर पता है कि ऑलरेडी अगर ये कंपोजिशन क्रिएट होता है a into are की पावर n minus 1 तो मैं उसको b लिख सकता हूं। तो क्या यहां पर हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है अगर मैं a को अलग कर लूं तो। सो a into a into r की पावर n minus 1, ऐसा अगर मैं इसको स्प्लिट करूं then I definitely will get to my answer. मैं यहां पर इस चीज को a into are की पावर n minus 1 को b लिखूंगा, a into b की पावर n, ये आपका बेसिकली p square का वैल्यू फिर होना चाहिए, a into b की पावर n हमारा आंसर होना चाहिए। क्लियर है? कौन सा ऑप्शन है ये? ये भी आपका बी ऑप्शन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Let us try to do something like this. Now this again came in JEE 2020. क्या कर रहा है इस क्वेश्चन में? Let A B C D and P be any non-zero distinct real numbers such that, ये इतनी बड़ी इक्वेशन दे दी इसने और फिर पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट है। तो इस तरह की इक्वेशंस को देखकर क्या आप कुछ एक पर्टिकुलर सेट प्रोसेस इमेजिन कर पाते हो? यस, आपके पास में यहां पर जो है बहुत सारे टर्म्स हैं। ठीक है, आपके उसमें क्या क्या है एक बार लिखूं जरा, मैं भी कितनी है पता चलेंगी। A square plus B square plus C square, उसके साथ में है पी स्क्वायर, then 2 के साथ में है आपके पास में A B plus B C plus C D, ओहो okay, A B plus B C plus C D और इंटू क्या है, पी है, और उसके साथ में आपके पास में क्या है, B square plus D, sorry B square plus C square plus D square. I hope यहां पर टाइपिंग सही हुई है क्वेश्चन की, B square plus C square plus D square, क्योंकि कॉम्बिनेशन बहुत अमेजिंग यहां पर आपको बनते हुए मिलना चाहिए। ठीक है, वैसे आधे ज्यादा बच्चे यहाँ पर जो मस्ती में हैं वो यहाँ पर बोलेंगे कि सर आप जीपी का ही क्वेश्चन करा रहे हो तो एपी तो आंसर आएगा नहीं, तो या तो ये आंसर आएगा या फिर ये आंसर आएगा, ये थोड़ा अजीब लग रहा है, यही आपका आंसर होना चाहिए, है ना। बिना सॉल्व किए ऑप्शन ही देख रहे हैं बस, क्वेश्चन पता ही नहीं क्या है, है ना। तो ऐसे ही बच्चे यहाँ पर जो है अगर कोई आंसर करने की कोशिश कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि आपकी किस्मत इस बार सही है। <laughs> इस बार आप अगर ऐसा वियर्ड सा थॉट के साथ में भी अगर सोच रहे हो तो आपका आंसर बेसिकली यहाँ पर जो सी निकल कर आ रहा है वो एक्चुअली सही है, है ना। लेकिन इसका एक्चुअल प्रोसेस डिस्कस करना चाह रहे हूँ। A B C D and P are any non zero distinct real numbers such that this particular equation is satisfied. तो यहाँ पर आपको बेसिकली ग्रुपिंग करना है, और ये ग्रुपिंग वाला जो आइडिया है ये केवल JEE मेन में नहीं, JEE एडवांस के लिए भी आपको काफी हेल्प करेगा। ठीक है, हमने यहाँ पर जो है कुछ क्वेश्चंस JEE एडवांस के जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में किए हैं, ठीक है, PYQ session में आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, वहां पर भी ग्रुपिंग करना कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट था।
यहां पर आप ध्यान से देखो कि आप बहुत बहुत अमेजिंग तरीके से ग्रुप्स क्रिएट होते हुए देख सकते हो। आप अगर यहां पर इसको ओपन करोगे तो आपके उसमें a square P square आएगा। ए स्क्वायर पी स्क्वायर के साथ में आप अगर यहां से एक बी स्क्वायर उधार ले लो, ठीक है, यहां से इस ब्रैकेट से आपने ए स्क्वायर पी स्क्वायर लिया, यहां से आप बी स्क्वायर उधार ले लो, ठीक है, और उसके साथ में यहां से आप जो है कॉम्बिनेशन क्रिएट कर लो -2ab के साथ में, यहां पे पी भी है बाहर तो पी भी मल्टीप्लीकेशन में आएगा, सो एक्चुअली बनेगा कितना, 2ab P बनेगा। और ये तीनों चीजें अगर साथ में आ रही हैं तो क्या आपको दिखाई दे रहा है कि परफेक्ट स्क्वायर के लिए बिल्कुल बढ़िया एक्सप्रेशन है। यहां पर AP minus B का होल स्क्वायर क्रिएट होने वाला है, AP minus B का होल स्क्वायर क्रिएट होने वाला है। अब ये पूरा ऑब्जर्वेशन का क्वेश्चन, ठीक है, आपको यहां पर चीजें जो हैं वो सही तरीके से मर्ज होते हुए दिखना चाहिए और बिल्कुल दिखेंगे। यहां पर जो है ऐसा बिल्कुल कोई मुश्किल काम नहीं है कि सर ऑब्जर्वेशन में तो हम जो है कैसे करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है ना। शांति से बैठ के देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये क्वेश्चन पूछने वाला क्या थॉट के साथ में ये ब्रैकेट्स क्रिएट करके आपको दे रहा था, ठीक है। वैसे आप यहां पर देखो कि आप यहां पर b square p square, b square p square के साथ में अगर वहां से सी स्क्वायर उधार ले लो तो आपको यहां पर बीच में -2bc के साथ में p मिलेगा, है ना, B C B C and P, ये कॉम्बिनेशन अच्छा है हमारा। और वैसे ही एक और देखो यहां पर लास्ट बचा हुआ c square p square, c square p square के साथ में आप वहां से डी स्क्वायर ले लो, है ना, और यहां से आपको क्या मिलेगा -2cd and P, है ना, c d and P, c d and P, ये एक्चुअली आपके सही ऑर्डर में दिए हुए थे। ये भी देखो, है ना, कि यहां से फर्स्ट टर्म, यहां से फर्स्ट टर्म, वहां से फर्स्ट टर्म, यहां से सेकंड टर्म, यहां से सेकंड टर्म, यहां से सेकंड टर्म, यहां से थर्ड टर्म, यहां से थर्ड टर्म, यहां से थर्ड टर्म, इनका कॉम्बिनेशन अगर आप करते हो तो तीन तीन का कॉम्बिनेशन आपको क्या क्रिएट करके देता है, आपको परफेक्ट स्क्वायर्स क्रिएट करके देता है, ठीक है। वो परफेक्ट स्क्वायर्स क्या क्या है, AP minus B का whole square, AP minus B का whole square plus BP minus C, BP minus C का whole square and plus CP minus D, CP minus D का whole square is equal to 0। तो जैसे ही आपको यहां पर दिखाई देता है कि आपके तीन परफेक्ट स्क्वायर्स है जिनको आप ऐड करो और आपको आंसर 0 मिल रहा है, तो आप यहां पर कमेंट क्या करोगे, है ना, यहां पर कंक्लूड भी करते आना चाहिए। अल्टीमेटली आप कंक्लूड इस तरीके से करोगे कि यार आपका परफेक्ट स्क्वायर जो है वो तो पॉजिटिव होता है, तीन पॉजिटिव नंबर मिलकर तो जीरो हो नहीं सकते। तो हम वर्स्ट के सिनेरियो यहां पर मानेंगे। इसका मतलब वर्स्ट के सिनेरियो में आप ये बोल सकते हो कि ये आपका परफेक्ट स्क्वायर जीरो है, ये भी जीरो है और ये भी जीरो है। तीनों के तीनों जब जीरो होंगे तभी उनका सम जीरो हो सकता है, बट अदरवाइज तो नहीं हो सकता, क्योंकि अदरवाइज तो ये सारे नंबर्स अपने आप में पॉजिटिव हैं, तीन पॉजिटिव नंबर्स मिलकर तो जीरो नहीं हो सकता। अगर ये जीरो लेकिन हो रहा है क्वेश्चन में अगर गिवन है तो ये एक ही तरीके से हो सकता है कि आपका AP minus B, अलग से जीरो हो, नेक्स्ट आपका BP minus C अलग से जीरो हो, और नेक्स्ट आपका CP minus D अलग से जीरो हो। ठीक है, तो यहां से हम क्या P का वैल्यू तीनों ही एक्सप्रेशन से निकाल सकते हैं। पहले एक्सप्रेशन से P का वैल्यू आपको मिलेगा B upon A, दूसरे से आपको मिलेगा C upon B, तीसरे से आपको मिलेगा D upon C। अगर ये सारे रेशोज इक्वल हैं तो आपका कंक्लूजन क्या होना चाहिए? आपका कंक्लूजन होना चाहिए कि ये इसका मतलब consecutive terms of geometric progression है इसका मतलब। ठीक है, अगर मैं बोलता हूं कि A B C D आपको मैं चार टर्म्स दे रहा हूं और इन दोनों का रेशो, इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो बिल्कुल ना बराबर आ रहा है, B upon A, C upon B and D upon C बिल्कुल बराबर आ रहा है, तो ये तो बेसिक डेफिनेशन geometric progression की। अगर ये चारों नंबर geometric progression में होंगे तभी यहां पर आपको रेशो कॉमन मिलेगा, और इसलिए आपका कंक्लूजन क्या होना चाहिए, A B C D are in GP। ठीक है, यहां से इंप्लाई क्या करेंगे, जीपी इंप्लाई करेंगे कौन से नंबर्स के ऊपर, ए बी सी डी के ऊपर। क्लियर है? जीपी का सवाल था, लेकिन इस सवाल में भी देखो, यहां पे इस सवाल में भी आपका जो है ना जनरल टर्म का फॉर्मूला है उस तरह का कुछ यूज नहीं हुआ, आपका केवल इतना सा आइडिया इस्तेमाल हुआ कि कॉमन रेशो आपने यहां पर देखना था। ठीक है, सो आपके यहां पर सवाल जो है बच्चों काफी आसान आ रहे हैं, राइट, बट आपको यहां पर जो है बेसिक मैनिपुलेशंस इक्वेशंस को देखकर करते आना चाहिए, है ना, सही तरीके से कॉम्बिनेशंस क्रिएट करते आना चाहिए। This is obviously something which is easy once you start practicing good number of questions. Alright, so अभी हमने यहां पर जो डिस्कशन किए हैं उसमें हमने केवल अभी जनरल टर्म को ही सीखा है। अब यहां पर थोड़ा सा और फ्लेवर ऐड करते हैं अपने डिस्कशन में, है ना, सम ऑफ जीपी का भी डिस्कशन करते हैं। तो आप यहां पे देखोगे कि हमारे जो अभी पहले के दो लेक्चर थे और अब जो हमारे दो लेक्चर होने वाले हैं, एपी के दो लेक्चर और जीपी के दो लेक्चर, उनका कंटेंट का फ्लो बिल्कुल सेम है। पहले हम जनरल टर्म पढ़ते हैं, फिर हम सम का वैल्यू पढ़ते हैं, सम का फॉर्मूला पढ़ते हैं, और फिर हम प्रॉपर्टीज का डिस्कशन करते हैं। ठीक है, तो वैसे जीपी में भी हम यहाँ पे तीनों चीजों का डिस्कशन करने वाले हैं। एक हमने यहाँ पर जो है a into are की पावर n-1 वाला आईडी डिस्कस ऑलरेडी कर लिया है। ठीक है, किसी बच्चे को अगर लेक्चर देखते समय अगर ऐसा लगता है कि यार कुछ तो ऊपर से चला गया या फिर सर ने बहुत जल्दी डिस्कस कर दिया है, हालांकि मैं यहाँ पे जल्दी डिस्कस करता नहीं हूँ, ठीक है, लेकिन आपको कभी अगर ऐसा लगे तो आप ऑब्वियसली या तो पॉज कर सकते हो या फिर एक बार फिर से लेक्चर को जाके देख सकते हो, क्योंकि ये फैसिलिटी जो अब आप बच्चों के पास में है वो हमारे पास नहीं थी, है ना। इनफैक्ट अगर आप 2-3 साल पहले की भी बात करूं तो बच्चों के साथ में इतने अमेजिंग तरीके से अवेलेबल रिकॉर्डेड सेशंस नहीं हुआ करते थे, ठीक है, बट स्टिल आपने रिकॉर्डिंग के ऊपर डिपेंड ज़्यादा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप अगर ये सोच के बैठोगे कि मैं तो एक बार और देख सकता हूं तो आपका जो लाइव क्लास में प्रेजेंस है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। Don't take it as a granted feature कि आप पीछे जाके एक बार फिर से देख सकते हो चीज़ों को, है ना। आप तो ये मान के चलो कि आप यहाँ पे नहीं देख सकते, अभी जो मैं बोल रहा हूं वो तभी के तभी समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि उससे आपका टाइम बचेगा। आप उसी टाइम पे अगर फोकस होकर अगर देख लोगे ना तो आपको फिर से देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टाइम ऐसे तो बचेगा और कैसे बचेगा, ठीक है। फिर उस टाइम में क्या करोगे, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टाइम केवल बचाने से कुछ नहीं होता है, जो आपके इसमें टाइम बचा है उसको सही डायरेक्शन में फिर से यूटिलाइज करने से आपको एडिशनल बेनिफिट मिलता है, ठीक है। तो ऐसा मत करना कि हाँ यार मैंने लेक्चर अच्छे से सुन लिया, अब मेरे को और कुछ नहीं करना है तो मैं अब गेम खेल लेता हूँ, <laughs> ऐसा नहीं करना। आपको उस टाइम पे और पढ़ाई करनी है ताकि आप बाकी बच्चों से आगे निकल पाओ, ठीक है। सम का डिस्कशन करते हैं, चलो सम का यहाँ पर जो है पहले हम एन टर्म्स का फॉर्मूला देखेंगे। यहाँ पर जो है एक इंटरेस्टिंग सा डिस्कशन और कर सकते हैं हम, इनफाइनाइट टर्म्स का भी हम सम करके बता सकते हैं geometric progression के अंदर, ठीक है, लेकिन वो बाद में करेंगे, पहले एन टर्म्स का डिस्कशन कंप्लीट करते हैं, उसके बाद में बाकी चीजें तो ऑटोमेटिकली आसान आपको लगनी चाहिए, ठीक है, ओके। तो लिखते हैं पहले तो, है ना, एन टर्म्स का अगर हमें सम करना है तो पहले तो लिखते हैं, ठीक है, कि भाई दिखाई क्या देगा। अगर मैं एन टर्म्स का सम करूं तो ऑब्वियसली उसको SN denote करना अच्छी बात है, ठीक है। और यहां पर आपके जो एन टर्म्स है वो कैसे होते हैं, ए आता है, फिर AR आता है, फिर AR cube sorry square आता है, और ऐसा करते करते आप आगे तक जाते हो। कहां तक जाओगे, AR की पावर n तक जाओगे, बहुत जगह है, तो यहां पर उसके पीछे वाला भी एक लिख लेते हैं, AR की पावर n-2 और AR की पावर n-1, है ना। सारे के सारे एन टर्म्स अगर हम लिखेंगे तो इस तरीके से हमें ऐड होके दिखाई देना चाहिए। Now to get to the formula of sum of GP, हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा स्टेप यहां पे कर सकते हैं, है ना। आपको याद है कि हमने वहां पर भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टेप किया था, जो हमारा एपी का सम का फॉर्मूला डिराइव हुआ था, वहां पर हमने बोला था कि आप आगे से ऐड करो चाहे पीछे से ऐड करो, क्या फर्क पड़ रहा है, है ना। यहां पर भी देखो हम क्या बोल रहे हैं, थोड़ा एक अलग सा यहां पर डेरिवेशन का एक पॉइंट है। हमें बोल रहे हैं कि आप ये जो ब्लू वाली इक्वेशन है ना, इस इक्वेशन में अगर दोनों साइड अगर सेम वैल्यू मल्टीप्लाई करोगे तो क्या फर्क पड़ रहा है। हम इस इक्वेशन में दोनों साइड are multiply कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं दोनों साइड are multiply कर लूंगा तो मेरे पास में ये जो नंबर है ये क्या बनेगा, ये AR बनेगा, क्योंकि यहां पर भी ऑलरेडी मेरे पास में AR है। तो मैं क्या सोच रहा हूं कि AR जो ये बन रहा है उसको यहां ना लिख के यहां लिख लेता हूं, देखने में आसानी हो जाएगी ना, AR के नीचे AR, AR square के नीचे AR square, देखने में आसानी हो जाएगी। इसलिए यहां पर मैंने ये वाला जो डब्बा है ये खाली छोड़ दिया। यहां पे एक्चुअली AR मैंने लिखना चाहिए था क्योंकि मैंने इक्वेशन में आर मल्टीप्लाई किया तो ये वाला नंबर AR बन रहा है, लेकिन उसको मैं आगे लिख रहा हूं, अगली स्टेप में आपको फायदा पता चलेगा, ठीक है। वैसे ये वाला नंबर जो है ये AR square बनेगा आर मल्टीप्लाई करके, है ना, लेकिन उसको मैं आगे लिख रहा हूं, ये हो जाएगा आपका AR square के बराबर। ये नंबर जो है वो आर मल्टीप्लाई करके AR cube बनेगा, ठीक है। ऐसा होते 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 बहुत सारे आपके यहाँ पे नंबर्स बनेंगे, ठीक है। एंड then ये जो आपका नंबर है सेकंड लास्ट नंबर, इसके अंदर भी सभी के अंदर आर मल्टीप्लाई किया ना, इसके अंदर अगर मैं आर मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना हो जाएगा, a into are की पावर n-1, हर एक की पावर एक एक इंक्रीज हो रही है, है ना। ये a था तो AR हो गया, AR था तो AR square हो गया, AR square था AR cube हो गया, तो n-2 की जगह कितना हो जाएगा, n-1 हो जाएगा। और वैसे ही लास्ट वाले में भी तो करेंगे ना, लास्ट वाले में भी हम यहाँ पर जो है अगर r multiply कर रहे हैं तो AR की पावर n finally यहाँ पर आपका क्रिएट होगा। आप यहाँ पर अभी देख सकते हो कि आपकी जो ये सारी चीजें सिमेट्रिकली एक एक डब्बा आगे शिफ्ट हुई है। तो अगर आपको इसके नीचे कुछ नहीं मिला है तो आपको इसके ऊपर भी कुछ नहीं है ये देखने के लिए मिलेगा।
क्योंकि आपने यहां पर जो है हर एक टर्म को एक एक डब्बा आगे शिफ्ट कर दिया, एक एक प्लेस आगे शिफ्ट कर दिया। तो आप जब यहां पे अभी इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या होगा, इन दोनों को जब आप यहां पे आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो भाई मोस्ट ऑफ the चीजें कैंसिल ही हो जाएंगी ना। हो गया, यहां पे आंसर आ गया हमारा। अगर मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो एस एन कॉमन निकाल कर मैं 1 माइनस are ऐसा लिख सकता हूं। यहां पर अगर मैं सब्ट्रैक्शन कर रहा हूं तो ए के नीचे क्योंकि कुछ नहीं है इसलिए ए बचेगा, लेकिन उसके बाद में ए आर ए आर कैंसिल हो जाएगा सब्ट्रैक्ट करके, ये भी कैंसिल हो जाएगा, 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 सब कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन क्योंकि इसके ऊपर कुछ नहीं है तो 0 माइनस this करके आपको इसमें माइनस ऑफ ए आर की पावर एन बचेगा। समझे इस बात को? ए आर की पावर एन के ऊपर कुछ नहीं है, मतलब आपने कुछ नहीं में से ए आर की पावर एन सब्ट्रैक्ट किया तो क्या आएगा, माइनस ऑफ ए आर की पावर एन। ठीक है, बस आगे आपका ये आपका सम का फॉर्मूला है। ठीक है, आप यहाँ पे 1 माइनस are से डिवाइड कर दो, ए कॉमन निकाल लो, सो a into 1 minus are की power n upon 1 minus r is the formula that you need to remember. ठीक है, क्लियर? जल्दी से लिख लो नोटबुक में, इसका थोड़ा सा हम और डिटेल डिस्कशन अगले पेज पे करने वाले हैं, लेकिन पहले इसको लिख लो जल्दी से। S n is equal to a into 1 minus r की power n upon 1 minus r. यहां पर एक ऑब्वियस प्रॉब्लम आपको नजर आ रही होगी, ऑब्वियस प्रॉब्लम आपको नजर आ रही होगी कि यार अगर r की वैल्यू 1 हो जाएगी तो फॉर्मूला अप्लीकेबल थोड़ी होगा। r की वैल्यू अगर ये 1 कर देगा, है ना, जो <coughs> हो सकती, मैंने r की वैल्यू को 1 करने से मना थोड़ी किया, मैंने तो 0 करने से मना किया। ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव आप r की वैल्यू कुछ भी ले सकते हो। ठीक है, so here is something where we need to be careful while applying this particular formula. ठीक है, तो हम इसलिए इसका एक डिटेल डिस्कशन अलग से कर लेते हैं। ठीक है, सो हमारे पास में SN का जो फॉर्मूला है वो बेसिकली कुछ इस तरीके से आपको एंटायरली डिस्कशन में मिलता है। ये फॉर्मूला हम लगाएंगे, ऑब्वियसली लगाएंगे, बिल्कुल सही फॉर्मूला है, a into 1 minus r की power n upon 1 minus r, लेकिन तभी लगाएंगे जब r की वैल्यू आपकी 1 नहीं है। अगर आपकी r की वैल्यू 1 है तो क्या होगा? अगर आपकी वैल्यू r की 1 है तो क्या, कैसे निकालेंगे फिर आंसर, कैसे निकालेंगे? क्योंकि ये भी तो सीन हो सकता है ना, ये भी तो आपका केस कभी ना कभी बन सकता है। ठीक है, so what I will think is कि यार r की वैल्यू अगर 1 है तो मैं देख ही लेता हूं ना कि बन क्या रहा है हमारा सीक्वेंस। r की वैल्यू अगर आपकी 1 है तो ये भी a बनेगा, ये भी a बनेगा, ये भी a बनेगा, सब a है। तो इसके लिए मेरे को फॉर्मूले की जरूरत क्यों है? अगर मेरे पास में n बार a लिखे हुए हैं तो उसका सम कितना आना चाहिए, n into ए के बराबर आना चाहिए। ठीक है, a plus a plus a plus a plus a ऐसा n बार लिखा हुआ है तो कितना आंसर आना चाहिए इसका, n into ए हमारा आंसर आना चाहिए।
For every other value you can use that formula जो हमने ऊपर लिखा हुआ है। लेकिन यहां पर आप फिर से सोचो कि अगर आपकी r की वैल्यू 1 से बड़ी होगी तो क्या होगा। अगर आपकी वैल्यू r की 1 से बड़ी होगी, इस फॉर्मूले से भी आपका सही आंसर ही आएगा, लेकिन जो है आपको एक एडिशनल स्टेप करनी पड़ेगी। क्या? कि आपके पास में यहाँ पे क्योंकि r की वैल्यू 1 से बड़ी है तो आप यहाँ पर भी एक नेगेटिव नंबर जनरेट करोगे, यहाँ पर भी नेगेटिव नंबर जनरेट करोगे, आपको माइनस ऊपर नीचे से कैंसिल करके सही आंसर मिलेगा। लेकिन अगर आपको दिख ही रहा है कि आप यहाँ पे माइनस कैंसिल करने वाले हो तो इंस्टेड आप क्या कर सकते हो कि इस फॉर्मूले को केवल लेस देन 1 के लिए इस्तेमाल करो और ग्रेटर देन 1 के लिए आप ना पहले से ही खुद से ऊपर नीचे माइनस मल्टीप्लाई करके रख लो, ठीक है। बिल्कुल यूजलेस बात है, ठीक है। अगर आप ऐसा अलग अलग याद नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, और गलती से आपने r greater than 1 था और तब भी आपने r less than वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर दिया तो भी आपका आंसर सही आएगा, क्योंकि मैं यहां पर करने के वाला हूं, मैं यहां पर एक नया एक्सप्रेशन लिखने वाला हूं जिसके अंदर मैंने इसी एक्सप्रेशन में ऊपर नीचे माइनस मल्टीप्लाई कर दिया। तो ऊपर नीचे माइनस मल्टीप्लाई करने से कोई डिफरेंस आता है क्या? नहीं, कोई डिफरेंस नहीं आता है। लेकिन मैं तब भी क्यों लिख रहा हूं? क्योंकि बुक्स में ऐसा दिया होता है। सच में मैं ये इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि बुक्स में ऐसा लिखा हुआ होता है, और फिर बच्चे सोचेंगे कि नहीं सर बुक में तो r greater than 1 के लिए अलग रिजल्ट था, आपने तो अलग बता दिया। खुद से नहीं सोचेंगे वो खुद से ये नहीं सोचेंगे कि फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। लेकिन वो ये जरूर आके कमेंट करेंगे फिर कि सर बुक में तो 3 फॉर्मूलेज हैं SN के, आपने तो 2 ही फॉर्मूलेज बताए है ना, इसलिए हम भी 3 पढ़ रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहां पर कभी भी गलत फॉर्मूला अप्लाई कर दूं तो ज्यादा दिल पे मत लेना, क्योंकि मैं लिटरली इस बात का ध्यान नहीं रखता हूं, ठीक है, कि r greater than 1 है तो मैंने यहाँ पे r पहले लिखना चाहिए, मैं r बाद में लिख दूंगा, फिर माइनस कैंसिल कर दूंगा ना ऊपर नीचे से, क्या है उसके अंदर, ठीक है। या फिर r less than 1 के लिए मैंने ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, ठीक है, तो क्या होगा, फिर से r अगर लेस देन 1 है तो यहाँ पे नेगेटिव नीचे भी आएगा, नेगेटिव ऊपर भी आएगा, ऊपर नीचे से नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। But to be honest this is the entire theoretical expression जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। SN का हमारे पास में ये रिजल्ट एंटायरली है। ऑलराइट ग्रेट, अगर आपको ये वाली बात भी अब चमक गई है तो हम यहाँ पर अब आगे बढ़ सकते हैं। और before solving the questions, before we move on to the questions, क्योंकि ये सम का फॉर्मूला ऑब्वियसली हमें लगाना सीखना है, ठीक है, सम का फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। एक डिस्कशन हम करना चाह रहे हैं definitely, which is a newer discussion as compare to arithmetic progression. हम यहाँ पे इनफाइनाइट टर्म्स का भी सम एक्चुअली निकाल कर बता सकते हैं, ठीक है। अब ऑब्वियसली यहां पर आप एक्सपेक्ट ये करोगे कि अगर आप इनफाइनाइट टर्म्स का सम कर रहे हो तो कोई अच्छा आंसर निकल कर आ रहा होगा, क्योंकि एक बात तो हमें पता है कि यार अगर इनफाइनाइट टर्म्स का सम करके इनफाइनाइट ही अगर आ रहा होगा तो फिर ये कोई टॉपिक थोड़ी होगा। इनफाइनाइट टर्म्स का सम करके भी कोई फाइनाइट छोटा आंसर आ रहा होगा तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है फिर हमारे लिए, ठीक है। यहां पर मैं डिस्टिंग्विश करके बताता हूं यहां पर एग्जांपल्स कौन कौन से हैं। अगर आपके पास में एक एग्जांपल है जहां पर आपके इसमें 1 के बाद में 2, 2 के बाद में 4, 4 के बाद में 8, और ये अगर इंफिनिटी तक जा रहा है तो फिर इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। इसका S infinity, infinity terms का सम इन्फिनाइट ही आने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है ना। तो ये तो कोई टॉपिक ही नहीं हुआ। आप यहां पर अगर एक एक करके अपने नंबर्स बड़े करते जा रहे हो तो आप जितना आगे जाओगे उतना बड़ा नंबर आप ऐड कर रहे हो, तो सम करने पर आपका इसमें इंफिनिटी आना चाहिए ना, ये कोई कैलकुलेशन वाली बात नहीं है। लेकिन अब इंटरेस्टिंग यहां पर बात देखो कि अगर आप दूसरा एग्जांपल लोगे जहां पर आपने एक कॉमन रेशो लिया है which is a fraction, common ratio आपने फ्रैक्शन लिया है, एग्जांपल सिंपल रखने के लिए 1/2 ले रहा हूं मैं, तो 1 के बाद में अगर मैं 1/2 मल्टीप्लाई करूंगा तो 1/2 आएगा, 1/2 में फिर से 1/2 मल्टीप्लाई करूंगा तो 1/4 आएगा, फिर से मल्टीप्लाई करूंगा तो 1/8 आएगा, फिर से मल्टीप्लाई करूंगा 1/16 आएगा। आप यहां पर देख सकते हो कि हर एक आगे आने वाला टर्म एक्चुअली छोटा होते जा रहा है, हर एक आगे आने वाला टर्म छोटा होते जा रहा है, ठीक है। तो आप यहां पर सोचो कि आपका जो 10th term होगा या जो 11th term होगा वो 1/2 की पावर 10 है। 2 की पावर 10 तो ऑलरेडी बहुत छोटा हो चुका है। अगर आप यहां पे 100th term देखोगे तो 1/2 की पावर 99, ये तो और छोटा हो गया। तो मतलब मैं जितना आगे जा रहा हूं मेरे टर्म्स का contribution in the sum is becoming negligible with each coming term. जितना मैं आगे जा रहा हूं मेरी टर्म उतनी छोटी हो रही है, तो मेरा सम में कंट्रीब्यूशन बहुत कम हो रहा है। तो आप यहां पर देख सकते हो कि यार जो मेजर आपका आंसर है ना वो तो इनको ही ऐड करके लगभग आ चुका है। अब आप यहां पे डेसिमल में ही खेल रहे हो बस, है ना। आप यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे पहले 3 को लेटर से ऐड कर लो, ठीक है। सो 2.75 तक तो आप पहुंच ही गए, ठीक है, 1.5 है ना, और फिर 0.25 फर्दर 1.75 तक तो आप पहुंच ही गए हो, ठीक है। उसके बाद में आप क्या ही कर रहे हो, है ना, 1/8 1/16 ऐड कर रहे हो। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर जो है बहुत बड़ा आंसर आना चाहिए यहाँ पे सम करके? आप अगर इन्फिनिट तक जाओगे तो सम करके आपको क्या लगता है कि इन्फिनाइट आंसर आना चाहिए? नहीं। इस तरह के सिनेरियो में हमारे पास में जो जीपी का सम आता है वो एक फाइनाइट नंबर निकल कर आता है। That's why the topic sum of infinite terms of GP. लेकिन जैसे हम ये टॉपिक डिस्कस करना स्टार्ट कर रहे हैं, हमें एक बात तो समझ में आ गई ना कि ये टॉपिक एग्जिस्ट कब करेगा। हर जीपी के लिए तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा टॉपिक। ये टॉपिक हमारा एग्जिस्ट करता है ओनली when हमारे पास में जो आर का वैल्यू है वो फ्रैक्शन हो। आर का वैल्यू अगर आपको फ्रैक्शन करना है तो आप यहां पर बेसिकली उसको 1 से छोटा करना चाहोगे। बट गुड थिंग is कि आर का वैल्यू अगर आपको फ्रैक्शन करना है तो आप नेगेटिव फ्रैक्शन भी ले सकते हो। जैसे कि अगर मैंने यहां पर -1/2 लिया होता तो 1 के बाद में -1/2, फिर +1/4, फिर -1/8, फिर +1/16, इस तरह से मेरी जो है सीक्वेंस आगे बढ़ रही होती। उसमें भी हम यहाँ पे एक्सपेक्ट करेंगे कि फाइनाइट ही आंसर आना चाहिए, ठीक है। सो जब मैं यहां पर कह रहा हूं कि आपका जो अवेलेबल कॉमन रेशो है वो फ्रैक्शन होना चाहिए ताकि आपके इसमें छोटी छोटी टर्म्स क्रिएट हो, ठीक है। तो हम यहां पर इंस्टेड ऑफ जस्ट सेइंग कि ये आर आपका लेस देन 1 होना चाहिए, हम बोल सकते हैं कि आपका mod r less than 1 होना चाहिए। मैग्नीट्यूड जो है, मैग्नीट्यूड आपका 1 से छोटा होना चाहिए। इसका सीधा सीधा मतलब क्या है, अगर आपको कंफ्यूजिंग लग रहा है तो आप ये बोल सकते हो कि आर की वैल्यू आपकी -1 और 1 के बीच में होना चाहिए। This is literally the simplified version of mod r less than 1।
क्लियर है? अब यहां पर हम अपने सम के फॉर्मूले को निकालने की कोशिश करते हैं, है ना। हमें ऑलरेडी पता है कि हम अगर Sn का फॉर्मूला, है ना, Sn का फॉर्मूला जानते हैं, स्पेसिफिकली कौन सा वाला, जिसके अंदर r less than 1 है, है ना, वो वाला फॉर्मूला हमारे सामने यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है। कितना है, a into 1 minus r की power n upon 1 minus r, ठीक है। ये फॉर्मूला हम इस्तेमाल करते हैं जब r की वैल्यू लेस देन 1 होती है, ठीक है। ऑलराइट, सो यहां पर मैं सोच रहा हूं कि यार अगर मैं n को इन्फानाइट करने की सोचूं, मैं n को टेंड करवाऊं, है ना, कभी भी हम इक्वल टू नहीं बोलते हैं, हम बोलते हैं टेंड कराएंगे। तो यहां पर आपका जो सिंबल है ये हम लिमिट्स चैप्टर में फर्दर पढ़ेंगे। लिमिट्स नाम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जहां पे आपका कैलकुलस का डिस्कशन बेसिकली बिगिन होता है, ठीक है। तो यहां पर हम बेसिकली ये वाला एरो इस्तेमाल करेंगे मोस्टली, जहां पर हम बोलते हैं कि n tend कर रहा है इन्फिनिटी को, n infinity होना चाह रहा है, इन्फिनिटी कोई नंबर थोड़ी ऐसा हो थोड़ी सकता है वो, लेकिन चाह रहा है होना, ठीक है। तो अगर वो इन्फिनिटी होना चाह रहा है तो मैं यहां पे डिस्कस करूंगा कि आपका r की पावर n क्या होना चाहेगा, r की पावर n क्या होना चाहेगा, तो r की पावर n 0 होना चाहेगा। इस बात को समझो, अगर r आपका फ्रैक्शन है तो आप जितना बड़ा उसका पावर करोगे वो उतना ही छोटा नंबर बनेगा। एग्जाम्पल बना के दिखाता हूं मैं आपको, है ना, क्योंकि एग्जाम्पल से यहां पर बात आसानी से पकड़ी जा सकती है। अगर मेरे पास में एक फ्रैक्शन है 1/2, अगर मैं इसकी पावर 10 कर दूंगा तो क्या आपको लग रहा है कि हाँ ये सर वाकई बहुत छोटा हो गया सर, 1/2 की पावर 10 तो बहुत छोटा हो गया सर, है कि नहीं? कितना हो गया 1/2 की पावर 10 कितना होता है, 1024 कितना होता है, हाँ जो भी है, है ना, वो बन जाएगा ये। अब मुझे बताओ कि 1/2 की पावर 100 के लिए आपको क्या लगता है? जब आप यहीं पे बोल रहे हो कि सर ये तो बहुत छोटा हो जाएगा, तो 1/2 की पावर 100 में तो आप बिल्कुल ही मतलब एग्री कर जाओगे कि हाँ सर 1/2 की पावर 100 तो बहुत ही छोटा है। लेकिन मैं तो 100 भी नहीं बोल रहा हूं, मैं तो इंफिनिटी बोल रहा हूं। आप एक फ्रैक्शन की पावर इंफिनिटी कर रहे हो, तब तो आपने मान ही लेना चाहिए ना कि यार ये तो जीरो हो जाएगा। अगर 1/2 की आप पावर बिल्कुल इंफिनिटी ही कर दोगे तो फिर तो आपने मानना चाहिए कि हाँ सर ये हो गया जीरो, ज्यादा परेशान मत करो, ये हो गया जीरो, ठीक है। जैसे ही आप ये मान लोगे कि आपका जीरो हो गया तो ये वाला टर्म आपका हट जाएगा और आपका यहां पर जो s infinity वाला फॉर्मूला है, हम n को अगर इंफिनिटी कर रहे हैं तो यहां पर सिंबल में भी चेंज कर देते हैं, आपको जो s infinity वाला फॉर्मूला है वो बड़े आसानी से अब आपको याद हो जाएगा, which is a upon 1 minus r, ठीक है। यहां पर कई सारे बच्चे यहां पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये नीचे वाले r को भी जीरो कर दो ना आप, नीचे वाले r को भी जीरो कर दो। नहीं, r अपने आप में जीरो थोड़ी है, r तो अपने आप में जैसे हाफ है तो हाफ जीरो थोड़ी होता है, ठीक है, हाफ जीरो नहीं है, लेकिन हाफ की जब आप बहुत बड़ी पावर कर देते हो ना तो वो नंबर जीरो हो जाता है आपका, जीरो को या फिर टेंड करता है, ऐसा बोलना चाहिए, ठीक है। सो हमारे यहां पर जो एस इंफिनिटी का फॉर्मूला है वो क्या है, a upon 1 minus r है। कंसेप्चुअली क्लियर हो गया सर बच्चों को? यस, कंसेप्चुअली क्लियर है कि यहां पर ये इतना सिंप्लीफाइड कैसे हो गया फॉर्मूला? सिंप्लीफाइड इसलिए हो गया क्योंकि आपका r की पावर n जो है वो जीरो को टेंड कर जाएगा, ठीक है। तो ये भी सारे बच्चे फॉर्मूला लिख लें और ये वाला भी पेज I hope सारे बच्चों ने लिख लिया होगा, ठीक है। Very important, just write it down. अब यहां पर ये मत बोलना कि सर ये आपने लेस देन 1 के लिए किया है तो यहां पर ये अब जो है नेगेटिव नंबर्स के लिए एप्लीकेबल होगा क्या फॉर्मूला? बिल्कुल होगा, है ना। नेगेटिव नंबर्स में क्या होगा, अगर आपका कॉमन रेशियो -हाफ है तो माइनस ऑफ माइनस हाफ लिख दूंगा मैं यहाँ पे, आर की वैल्यू नेगेटिव हो सकती है, don't worry, ठीक है। A upon 1 minus r आपका सिंपल सा फॉर्मूला है। चलो एक बार अप्लाई करके देखते हैं। पहले ही सवाल यहां पर जो आपके सामने आ रहा है उसके अंदर आपको इन्फिनाइट सम इस्तेमाल करने को मिलेगा। The sum of an infinite GP whose first term is 28 and fourth term is 4/49 is how much? हमें S infinity निकाल के बताना है इस केस में, है ना। तो S infinity के लिए क्या चाहिए होता है? सिंपल सा आपको A चाहिए, फर्स्ट टर्म वो तो उसने दिया हुआ है 28, और आपको कॉमन रेशियो चाहिए। कॉमन रेशियो के लिए उसने एक डेटा दिया हुआ है कि फोर्थ टर्म जो है आपका वो 4/19 के 49 के बराबर है, ठीक है। तो भाई ये तो आपका स्टैंडर्ड इंफॉर्मेशन है। टर्म नंबर 4, टर्म नंबर 4 आपका कितना होता है, first term into common ratio की पावर 3, और ये आपको दिया हुआ है 4/49 के बराबर। एक और इंफॉर्मेशन आपके पास में जो है वो है कि आपका ए का वैल्यू 28 है, ए का वैल्यू आपका 28 के बराबर है, ऐसा आपको पता है। तो होगा क्या, 4 से यहां पर कैंसिल करके ये 7 बनेगा, और ये जो 7 है नीचे जाके 7 का क्यूब बनेगा, ये ऑलरेडी 7 का स्क्वायर है, ठीक है। तो आपके इसमें आएगा basically r cube is equal to 1/7 का क्यूब, मतलब आर की वैल्यू आपके यहाँ पे फ्रैक्शनल आ गई है सक्सेसफुली। Are की वैल्यू हमारे पास में 1/7 आ गई। अब हम यहां पर ये कॉन्फिडेंटली बोल सकते हैं कि हाँ एस इंफिनिटी जो है वो एक फाइनाइट नंबर निकल कर आएगा। अगर ये आर 1/7 की जगह 7 आया होता तो मैं बोलता ये पॉसिबल ही नहीं है, आप तो यहाँ पर कैलकुलेट क्यों कर रहे हो। अगर आर की वैल्यू 7 है तो फिर तो आपका आंसर इन्फिनाइट डायरेक्टली हो ही जाना चाहिए था, ठीक है। But no, that is not the case. हम यहाँ पर अब एक्चुअली फॉर्मूला आके एस इंफिनिटी कैलकुलेट करेंगे। फॉर्मूला क्या है, a upon 1 minus r। A का वैल्यू कितना है, फर्स्ट टर्म आपका 28 है और आर का वैल्यू कितना है आपका 1/7 है, ठीक है। आप इसको अगर कैलकुलेट करोगे तो नीचे आपका इसमें 6 ऊपर 7 जाएगा, और नीचे जो 6 आएगा उसमें से आप 2 कैंसिल कर सकते हो, और आपका इसमें यहाँ पे फाइनली आंसर क्या बनना चाहिए देख लेना एक बार सारे बच्चे। कैंसिलेशन के बाद में 7 ऊपर जाएगा, 28, चलो एक बार और स्टेप लिख लेते हैं। नीचे हमारे पास में 6 आएगा, कैंसिलेशन अगर करेंगे तो ये नीचे 3 बनना चाहिए, नीचे 3 सब जगह है, और ऊपर 14 × 7 आपके पास में आएगा। तो I guess ये आंसर आपका बनना चाहिए, ठीक है। चेक कर लें सारे बच्चे एक बार, ये आंसर आ रहा है, सिंपल है, ओके। <laughs> प्रदीप मेरा इंटरव्यू ले रहा है, ये तो इंटरव्यू का क्वेश्चन है। प्रदीप आप ये मुझसे अभी क्यों पूछ रहे हो, मेरी इंटरव्यू देने की उम्र निकल चुकी है, ठीक है, बहुत दिनों से मैंने इंटरव्यू दिया नहीं वैसे, ठीक है। प्रदीप पूछ रहा है sir tell something interesting about yourself. <laughs> Okay okay, और कपिल पूछ रहा है सर अपने फेलियर्स बताओ लाइफ के, मुझे मोटिवेशन मिलता है। अरे यार ये बड़े आप गलत बात कर रहे हो यार, है ना। सामने वाले के सक्सेस को देख के मोटिवेशन मिलना चाहिए कि सामने वाले के फेलियर को देख के मोटिवेशन मिलना चाहिए? कभी कभी हाँ, लेकिन ये आप सही बोल रहे हो, कभी कभी फेलियर देख के ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, है ना। जैसे कि unacademy का वो एक सचिन तेंदुलकर वाला वीडियो है ना, उसके अंदर सबसे अमेजिंग ट्रांजिशन जो होता है, उस शायद 2 मिनट का ही वीडियो है वो, है ना। सबसे अमेजिंग ट्रांजिशन लगता है जब बेसिकली जो है वो है ना हर एक बॉलर से आउट हो रहा होता है, आउट हो रहा होता है, आउट हो रहा होता है, है ना। कभी उसको हेलमेट पे लगती है, कभी इधर लगती है, उधर लगती है, लेकिन फिर उसके बाद में एकदम से फिर जो है वो ग्रो करता है। सो हाँ, फेलियर देख के जो है, बात तो सही बोल रहे हो आप, फेलियर देख के मोटिवेशन तो अच्छा मिलता है कि हाँ यार सचिन अगर फेल हो सकता है, सचिन अगर फेल हो सकता है और तब भी इतना सक्सेसफुल है, तो हम तो बिल्कुल है ना, अगर थोड़ा बहुत फेलियर हमें मिल रहा है तो क्या दिक्कत है। तो यार ऐसा ऐसा मतलब मेरे फेलियर मत देखो, मेरे फेलियर मत देखो, सचिन के देख लो आप, सचिन कैसे फेल हो रहा था, है ना, वो ज़्यादा मोटिवेट करेगा आपको। ऑलराइट, एंड क्योंकि ऐसे मैं बैठे बैठे सोचता थोड़ी हूँ अपने फेलियर के बारे में, <laughs> जो बिल्कुल आपने पूछा और मुझे यहाँ पर अपने फेलियर, हाँ हाँ मैं यहाँ पे फेल हुआ था, वहाँ पे फेल हुआ था, ऐसे बताते थोड़ी आएगा मुझे, ठीक है। ओके, बट यहाँ पे मैं थोड़ा सा अभी जो है अभी काफ़ी बिजी हूँ, इसलिए एकदम से अभी मैं इंस्टा वगैरह पे नहीं आ पा रहा हूँ, बट इस तरह के इंटरेस्टिंग डिस्कशंस एक्चुअली वहाँ पे किए जा सकते हैं, बट अभी तो मुझे टाइम नहीं मिल रहा है थोड़ा सा इंस्टा पे आने का। ओके, <clears throat> ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, चलो बहुत ही आसान सवाल है, जल्दी से इसका आंसर निकाल के बताएं सारे बच्चे। Let a n be the nth term of the GP of positive numbers. Alright, positive numbers मतलब यहाँ पर हमारा दिमाग अब चलना स्टार्ट हो गया है। ओके, और इसके अंदर कुछ तो सिग्मा का एक्सप्रेशन आपको गिवन है, then common ratio is how much. इस तरह का सवाल भी आपको यहाँ पर अपने PYQ में कहीं ना कहीं मिलेगा, है ना। हालांकि ये अपने लेक्चर नोट्स में बहुत पहले से है, लेकिन PYQ में भी आपको मिलेगा, रिसेंट PYQs में कहीं ना कहीं आपको इस तरह का सवाल डेफिनेटली मिलेगा, ठीक है। तो एक बार अपनी बुक जो है उसको रेफर करते रहें। हालांकि यहाँ पर PYQ sessions आपके हो रहे हैं, लेकिन आप जब अपनी PYQ की बुक ओपन करोगे तो आपको पता चलेगा कि it is almost next to impossible to discuss each and every PYQ in class, ठीक है। बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा PYQ है आपके, स्पेशली सीक्वेंस सीरीज हो गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया, बहुत सारे PYQs है, ठीक है। तो आप अपने लेवल पे प्रैक्टिस कर लेना। हम यहाँ पर जो है आपके साथ में जो बेस्ट पॉसिबल PYQs हैं वो लेकिन डिस्कस कर रहे हैं इन PYQ sessions, ठीक है, and through JPPs and lectures as well. जैसे कि आज के लेक्चर में हमने जो है PYQs discuss कर लिए हैं कुछ।
ऑलराइट, सो आते हैं सिग्मा के ऊपर। सिग्मा के ऊपर अगर मैं आऊँ तो मैं यहाँ पर मुझे फिर से जो है सबस्क्रिप्ट वाले क्वेश्चन मिल रहे हैं, तो यहाँ पर मुझे ज़्यादा घबराने की बात लग नहीं रही है। अगर मैं n की वैल्यू इसके अंदर सब्स्टिट्यूट करता हूँ तो यहाँ पे क्योंकि 2n लिखा हुआ है तो फर्स्ट मेरे पास में जो इन्फॉर्मेशन आती है वो क्या है कि a2 plus a4 plus a6, और ऐसा करते करते मुझे जाना है a200 तक, a200 तक, है ना, क्योंकि मैं n की वैल्यू 100 डालूंगा तो आपके यहाँ पे a200 बनेगा। और ये मुझे अल्फा गिवन है, ये मुझे अल्फा के बराबर गिवन है। और एक और इक्वेशन मेरे पास में वो क्या है कि अगर मैं n की वैल्यू 1 इसके अंदर डालूंगा तो ये a1 बनेगा। ओके ओके, अगर मैं यहाँ पे n की वैल्यू 2 डालूंगा तो ये a3 बनेगा, फिर ये a5 बनेगा, और ऐसा करते करते आप अगर जाते हो आगे तक तो आपको a99 मिलना, 199 मिलना चाहिए फॉर श्योर। 100 डालो इसके अंदर 199 आपको मिलेगा। ये नीचे वाले सबस्क्रिप्ट्स एक एक कम है, ऊपर वाले सबस्क्रिप्ट्स एक एक ज्यादा है, और इसका आंसर आपको बीटा के बराबर गिवन है। Then the common ratio of this particular GP is how much? बहुत ही सिंपल सवाल है। आपको अगर अपने A1 A2 A3 लिखते आ गए हैं ना तो वो लिख दो, आपको अपना आंसर दिख जाएगा। लेकिन आपको लिखते आ गए क्या? ऑब्वियसली आ गए आपको लिखते हैं। इससे बहुत अच्छे क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए हैं। लेकिन होता क्या है ना, बच्चे यूजुअली सिग्मा विग्मा देख के ऐसा मानते हैं कि यार पता नहीं बहुत डिफिकल्ट होगा कुछ, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आपको अगर फंडा पता है सिग्मा का तो आप हर एक क्वेश्चन को बेसिकली इस तरह से ओपन करके विजुलाइज कर सकते हो। A2 कितना होना चाहिए? A2 होना चाहिए आपका <clears throat> A into are के बराबर। A4 कितना होना चाहिए? AR cube के बराबर। ये होना चाहिए AR की पावर 5 के बराबर, और ऐसा करते करते आपका लास्ट वाला होना चाहिए AR की पावर 199 के बराबर। ये आपका अल्फा गिवन है, ठीक है, अल्फा के बराबर ही आपका वैल्यू है। अगर आप नीचे वाले वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे तो A1 तो आपका A ही है, फिर A3 आपका AR square है, फिर आपका जो ये नेक्स्ट टर्म है ये AR की पावर 4 है, और लास्ट आपका जो टर्म बनेगा वो AR की पावर 198 बनेगा। मैंने यहां पर केवल A199 का वैल्यू लिख दिया, ठीक है। <clears throat> R की पावर क्या होती है? सबस्क्रिप्ट जो है उससे एक कम, और ये आपका बीटा है, ठीक है। तो क्या अब आपको कुछ दिखाई दे रहा है? क्योंकि अब तो देखना बहुत ही आसान है। अगर आप न्यूमरेटर सॉरी ऊपर वाली जो आपकी यहां पे ब्लू वाली इक्वेशन है, अगर आप उसके अंदर से r common निकाल लोगे तो आपको क्या मिलेगा? R common निकालोगे तो ये a बनेगा, ये AR square बनेगा, ये AR की पावर 4 बनेगा, ये AR की पावर 198 बनेगा। तो यही तो नीचे लिखा हुआ है। आप अगर ऊपर वाले में से r common निकालते हो तो अंदर आपके पास में जो लिखा हुआ है AR square plus AR की पावर 4 और ऐसा करते करते AR की पावर 198, ठीक है, यही तो आपका बेसिकली बीटा गिवन है। तो आप यहां पर बीटा सब्स्टिट्यूट करो, आपको r के फॉर्मेट में अपना आंसर मिल जाएगा, ठीक है। यही आपका बेसिकली बीटा है।
तो आपका यहाँ पे r का आंसर कितना बन गया, r should be equal to alpha upon beta. Simple है। सिग्मा वगैरह देख के आपको बस अगर डरोगे नहीं तो आपको इस तरह के सम वगैरह के क्वेश्चंस भी करते आसानी से आ जाएंगे। अल्फा अपॉन बीटा हमारा आंसर बनना चाहिए, ठीक है। कहां पर है, ए ऑप्शन, ठीक है, क्लियर। बढ़ सकते हैं आगे, और एक सवाल करते हैं, चलो next question is this, yellow question try करें। If S be the sum, P the product and R the sum of the reciprocals of n terms of a GP, then S upon R की पावर n कितना होना चाहिए? S upon R की पावर n कितना होना चाहिए? सॉल्व करके बताएं सारे बच्चे फट से। मतलब अगर फट से नहीं भी हो रहा है तो आप यहाँ पे पॉज कर सकते हो, है ना, उसके बाद में फिर से प्ले कर लेना, ठीक है। Alright, if S be the sum, चलो बढ़िया बात है, सम के बारे में तो हमें पता है चीजें, रेसिप्रोकल्स भी कुछ तो यहाँ पर जो है ऐड करने के लिए बोल रहा है ये, लेकिन है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा एक बार विजुलाइज कर लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। सो मान लेते हैं कि हमारे पास में जो नंबर्स हैं वो कौन से हैं, हमारे पास में जो नंबर्स हैं वो हैं बेसिकली कौन से, ए, फिर AR, फिर AR square, है ना। लिख लेने से मेरे ख्याल से ज़्यादा क्लैरिटी आएगी आप लोगों को भी, आप लोग भी लिख लो। हमारे पास में बेसिकली ये n number है जो जीपी में है, ठीक है, n terms of GP, ठीक है। अब मुझे अगर इसका S लिखना है तो इसका तो फॉर्मूला S वाला तो मुझे ऑलरेडी पता है, ठीक है। तो S का फॉर्मूला लिखने में मुझे बिल्कुल दिक्कत नहीं है, मैं डायरेक्टली यहां पर अपना आंसर लिख सकता हूं। S is equal to how much, A into 1 minus R की पावर n upon 1 minus R, ठीक है। अब सर आपको कैसे पता कि यहाँ पर r less than 1 है, r greater than 1 है, इसलिए वहां पर मैं तीनों डिस्कस है ना, ज़्यादा इंटरेस्टेड रहता है वो डिस्कस करने में, ठीक है। क्योंकि अब यहाँ पर r की वैल्यू तो मुझे पता नहीं है ना, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर मैंने ये लिखना चाहिए कि वो लिखना चाहिए। कोई सा भी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। मैंने ये लिखा है, आप ऊपर नीचे माइनस मल्टीप्लाई कर लो, ये हो जाएगा, ठीक है। तो आपने अगर ये लिखा है तो ये भी सही है। Alright, so we have this idea कि हमारे पास में s तो है भाई, इसको संभाल के रख लेते हैं, है ना, इसको इक्वेशन 1 बोलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास में जो डिस्कशन है वो प्रोडक्ट का है, ठीक है, कि हमारे पास में जो P है वो प्रोडक्ट रिप्रेजेंट कर रहा है, तो क्या ये भी हम निकाल के रख सकते हैं? इनफैक्ट क्या इसका हमने डिस्कशन अभी अभी किया है? ये हमने किया है, तो यहाँ पर इसको जल्दी निपटा सकते हैं इसका मतलब हम। तो हमारा जो प्रोडक्ट है जो अभी अभी हमने इसी लेक्चर में डिस्कस किया है कहीं ना कहीं, वो कितना बन जाएगा, A into AR into AR square, और ऐसा करते करते आपके पास में क्या है, AR की पावर n-1 है मल्टीप्लीकेशन में, ठीक है। तो आप यहाँ पर प्रोडक्ट की वैल्यू बेसिकली देखते हो, a की पावर तो n आ जाएगा और r की पावर में आपके पास में 1 + 2 + 3 अप टू n-1 आएगा, क्योंकि n-1 है इसीलिए आप यहाँ पर कंक्लूड क्या करोगे, कि आपके पास में ऐसा कुछ रिजल्ट बनना चाहिए n minus 1 into n upon 2, है ना, n into n plus 1 upon 2 वाले फॉर्मूले को हमने थोड़ा सा मॉडिफाई करके यूज कर लिया, ये हमें बेसिकली पता है, ठीक है। सो इसको भी हमें संभाल के रखना चाहिए। We are not sure कि ये कहाँ इस्तेमाल होगा, क्योंकि जो क्वेश्चन कैलकुलेशन हमें करनी है वो तो s upon are की करनी है, तो s हमारे पास में है, r हमारे पास में अभी नहीं है। So let us work on r now. R is the sum of the reciprocals of the n terms of GP। तो ये जो आपके पास में लाल कलर का एक GP लिखा हुआ है, इनके टर्म्स का रेसिप्रोकल का सम बेसिकली कैपिटल R है, ठीक है। तो रेसिप्रोकल पहले करके लिख लेते हैं इसको, है ना। तो ये 1 अपॉन a बना, 1 अपॉन ए आर बना, 1 अपॉन ए आर स्क्वायर बना, ऐसे करते करते कहां तक जा रहा है, 1 अपॉन ए आर की पावर n minus 1 तक जा रहा है, ठीक है। तो ये जो आपके पास में अब सीक्वेंस बना है, पहले तो मुझे बताओ कि ये सीक्वेंस आपका अभी भी जीपी ही है ना, रेसिप्रोकल करने से कुछ नया सीक्वेंस तो नहीं बन गया। आप यहां पे स्टार्ट 1 बाय ए से कर रहे हो और 1 बाय ए के अंदर आप 1 बाय are multiply कर रहे हो, ऐसा इमेजिन करो। 1 बाय ए के अंदर आप 1 बाय are multiply कर रहे हो, ऐसा इमेजिन कर लो। आपको अगर 1 बाय are अच्छा नहीं लग रहा तो आप एक काम और कर सकते हो, ठीक है, आप इसी का इक्विवेलेंट एक्सप्रेशन ऐसे लिख सकते हो कि यार आपको नंबर ही कंसिडर करना है ना, है ना, तो आप पीछे से लिखना स्टार्ट कर दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं। अगर आप पीछे से लिखना स्टार्ट करो तो आपको ऐसा लगेगा कि आप यहां पे आर मल्टीप्लाई कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपके इसमें पहले तो ये टर्म आएगा, फिर इसके इधर वाला टर्म जो है वो क्या होगा, जिसमें आपके पास में आर की पावर एक कम हो गई। लेकिन आर की पावर अगर एक कम हुई है तो ये आर मल्टीप्लाई करने से कम हुई है नीचे। ये आपको समझ में आएगा अगर मैं इन तीन टर्म्स को फाइनली यहां पे लिखूंगा तो मेरे पास में जो यहां पे थर्ड लास्ट टर्म आना चाहिए वो ए आर स्क्वायर है, यहां पर मेरे पास में 1 अपॉन ए आर है और लास्ट में मेरे पास में ए है, है ना। मैंने क्या किया है, अपने टर्म्स को बस रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया है। रिवर्स ऑर्डर में लिखने का फायदा यह है कि हमें आगे कैलकुलेशन करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। मेरे पास में अगर एक सीक्वेंस ही है और मैं यहाँ पे उनके एडिशन से ही कैलकुलेशन फाइनली कंक्लूड करना चाहता हूं, तो एडिशन में इस डायरेक्शन में कर लूं चाहे मैं एडिशन उस डायरेक्शन में करूं, फर्क एडिशन में तो बिल्कुल नहीं पड़ने वाला, ठीक है। Now just realise this कि यहां से यहां तक आने के लिए आपने क्या किया, यहां से यहां तक आने के लिए आपने आर मल्टीप्लाई किया, यहां से यहां तक आने के लिए आपने क्या किया, फिर से आर मल्टीप्लाई किया, ठीक है। तो भाई ये जीपी आपकी, ये जीपी है जिसका फर्स्ट टर्म ये रखा और कॉमन रेशियो तो अभी भी आर ही है, तो आपका जो यहां पे कैपिटल आर कैलकुलेशन होने वाला है, मतलब रेसिप्रोकल्स का जो सम है वो इस क्वेश्चन में कैपिटल आर से रिप्रेजेंटेड है, ठीक है, सम ऑफ the reciprocals, ठीक है। तो ये रहे रेसिप्रोकल, इनका सम का फॉर्मूला यहां पर मैं अप्लाई कर सकता हूं क्योंकि अभी भी ये जीपी का ही फॉर्मूले से आंसर निकल कर देने वाला है, ठीक है। तो first term into 1 minus common ratio, 1 minus common ratio की power number of terms, number of terms तो उल्टा करने के बाद में एन ही बचेंगी, अपॉन 1 माइनस कॉमन रेशियो, ठीक है। ऐसा मेरे पास में इक्वेशन बन रहा है।
अब मेरे पास में r भी है, मेरे पास में s भी है, मेरे पास में p भी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अभी अब कैलकुलेशन को अगर आगे बढ़ाना चाहता हूँ, ज्यादा दिक्कत अब मुझे नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर रेशो लेना चाहता हूँ s upon are, तो आप यहाँ पर देखो कि आपकी काफी सारी चीजें कैंसिल होने वाली है, ठीक है। Now s upon are और उसका भी कुछ तो पावर करना है आपको, देखिए जरा कितना पावर करना है, n power करना है, ठीक है। S upon are, जब आप यहां पर s लिखोगे तो ये आएगा, क्या है ये, a into 1 minus are की power n upon 1 minus r। और जब आप यहां पर r से डिवाइड करना चाह रहे हो, मतलब बेसिकली क्या है, r के रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करना चाह रहे हो, तो r का रेसिप्रोकल करोगे तो क्या होगा, नीचे वाली चीजें ऊपर, ऊपर वाली चीजें नीचे, तो ये भी नीचे ही है बेसिकली, 1 बाई लिखा हुआ है मतलब ये नीचे ही है, ठीक है। तो ये जो नीचे है वो ऊपर लिखूंगा मैं, क्योंकि मैं 1 बाय are यहां पर अभी लिख रहा हूं आगे, ठीक है। सो कितना होगा मेरे पास में, 1 माइनस are ऊपर आएगा, a into are की पावर n minus 1 ऊपर आएगा और ये नीचे आएगा कितना, 1 माइनस are की पावर n। तो मेजोरिटी ऑफ the चीजें तो यहाँ पर आपकी कैंसिल हो जाएंगी। अगर आपको ये लिखा हुआ पसंद नहीं आ रहा, आप जो ओरिजिनल are है उसको ऐसे नीचे एक और डिवीजन करके लिख लो, है ना। कैलकुलेशन आप कैसे कर रहे हो उससे मुझे फर्क नहीं पड़ रहा, कैलकुलेशन आप अपने हिसाब से कर लो, ठीक है, ऑलराइट। कभी भी अगर कैलकुलेशन की वजह से आपको सॉल्यूशन समझ में नहीं आ रहा है, then stop the video, do the calculation on your own, और अगली स्टेप देख लो कि मैंने जो अपना वैल्यू लिखा है, आपने जो वैल्यू लिखा है वो सेम है कि नहीं, ठीक है। ये ज्यादा आसान तरीका होता है, ठीक है। मुझे ये लेकिन करना ज्यादा सही लग रहा है अपने प्रैक्टिस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मेरे पास में यहाँ पर जो है मेजोरिटी ऑफ the चीजें कैंसिल हो चुकी है। अब जो आ रहा है मेरे पास में वो क्या है, ए स्क्वायर are की पावर n minus 1, है ना। लेकिन इसका भी पावर n था, इसका भी पावर मेरे पास में n था, तो अगर मैं इसकी पावर n करता हूं तो मेरे पास में अब ये एक्सप्रेशन क्रिएट हो रहा है, a की पावर 2n into are की power n into n minus 1। तो अब मुझे यहां पर देखना चाहिए कि ऑप्शंस क्या है। ऑप्शन में मेरे पास में हर एक ऑप्शन p के फॉर्मेट में लिखा हुआ है, तो p के फॉर्मेट में हम p तो ऑलरेडी जानते हैं कि इस गंदे से एक्सप्रेशन को मैं p बोल सकता हूं, इस गंदे से एक्सप्रेशन को मैं p बोल सकता हूं। तो क्या ऐसा ही कुछ एक्सप्रेशन मेरे पास में आ रहा है क्या? हाँ, लगभग वैसा ही गंदा सा एक्सप्रेशन आ सकता है अगर मैं यहां से 2 पावर कॉमन निकाल लूं तो। अगर मैं यहां से 2 पावर कॉमन निकालूंगा तो यहां पर a की पावर n बचेगा, लेकिन r के पास में पावर में तो 2 है नहीं, तो आपको यहां पर गंदगी फैलानी पड़ेगी, है ना, डिनोमिनेटर में आपको 2 देना पड़ेगा। और ओवरऑल फिर आप यहाँ पे क्योंकि 2 पावर कॉमन निकाल रहे हो तो ऐसा आपका एक्सप्रेशन बनना चाहिए। अब ये जो अंदर वाला टर्म है आप p already देख चुके हो, इसलिए आपका ओवरऑल यहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए, p का स्क्वायर आपका ओवरऑल आंसर होना चाहिए। देखिए ना, ये कहां से आया, अपनी इस इक्वेशन से आया, ये आपकी इक्वेशन 3 बोल दो इसको, ठीक है, या फिर इसको चलो 3 बोल दो, ठीक है, यूजिंग इक्वेशन 3।
ऑलराइट, क्वेश्चन समझ में आ गया सर बच्चों को? कैलकुलेशन आप कैसे कर रहे हैं ये आपके ऊपर निर्भर करता है। ओके, कौन सी बुक से मैं पढ़ाता हूँ, ऐसे कोई पर्टिकुलर बुक नहीं है बेटा, है ना, क्योंकि यहाँ पर जो है प्रॉब्लम क्या है कि बुक्स रेफर तो सारे ही एजुकेटर्स बहुत सारे करते हैं, ठीक है। इनफैक्ट अब ऐसा सिनेरियो आ गया है कि बुक लिख देना चाहिए, इतने सालों से पढ़ा पढ़ा के ऐसा हो गया कि बुक लिख दो सर, है ना। कई सारे बच्चे बोलते हैं सर बुक लिख दो, लिख दो सर एक बुक, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर जो है आपको ये समझना पड़ेगा कि यार ये जो भी हम आपके साथ में क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं ये हर साल के कहीं ना कहीं, क्योंकि एक थॉट दिमाग में है ना कि कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट होना चाहिए हर साल, ठीक है। अब यहाँ पर जो है सिलेबस तो लिमिटेड है, तो हम यहाँ पे इंप्रूवमेंट कैसे करेंगे, है ना। आपका जो थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग है उसको एक्सप्लेन भी ऑलरेडी जो है हम बहुत रिफाइंड तरीके से दे रहे हैं, है ना। तो क्वेश्चंस का ही यहाँ पर जो है इंप्रूवमेंट हर साल होते रहता है। Now I really don't know कि ये कहाँ से आया है क्वेश्चन, ठीक है, लेकिन ये इस पर्टिकुलर लेक्चर के लिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ये मुझे ज़रूर पता है। तो इसलिए यहाँ पर जो है क्यूरेटेड कंटेंट जो आपके पास में आ रहा है वो आपके लिए सबसे बेस्ट कंटेंट है, क्योंकि वो क्यूरेटेड है, है ना। जब भी ये कोई बुक होती है तो उसके अंदर तो इतने सारे सवाल होते हैं, उन सारे सवालों में से ये सवाल जीत के यहाँ पर आया है कि ये लेक्चर में इंक्लूड होना चाहिए, ठीक है। सो आप यहाँ पर इसलिए लेक्चर्स को तो जो है बहुत जो है अच्छे तरीके से आपने देखना चाहिए, और जो जेपीपीस भी आपके हैं उनको भी आपने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर फॉलो करना चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, क्वेश्चन समझ में, हाँ कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है, लेकिन कभी कभी क्वेश्चन नहीं बनते हैं। हाँ, ये आपका जो डाउट है बिल्कुल सही बेटा, है ना ये, लेकिन इसके लिए ज़्यादा आप अभी इसे अपने आप को जो है बहुत ज़्यादा बर्डन ना करें इस थॉट के साथ में कि अभी आपके क्वेश्चन एकदम से नहीं बन रहे हैं। थोड़ा समय दो, लेकिन प्रैक्टिस करते रहो, है ना, क्योंकि बनेंगे तभी जब प्रैक्टिस करोगे। अगर आपने ये सोच के छोड़ दिया कि हमसे क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं तो हम यहाँ पे कुछ और करने की कोशिश करते हैं, कुछ और नहीं होगा, क्वेश्चन कर करके ही क्वेश्चन होंगे, ठीक है, वही मेन आइडिया है, ठीक है। क्योंकि थ्योरी आप यहाँ पे at least in mathematics I can guarantee कि थ्योरी आप क्या इससे ज़्यादा क्या पढ़ोगे, <laughs> फॉर्मूले मैंने आपको समझा दी, ठीक है, फॉर्मूले हमने यहाँ पर अप्लाई करके देख लिए, ठीक है। क्वेश्चन में अप्लाई करने में अगर थोड़ी सी दिक्कत आ रही है तो थोड़े दूसरे क्वेश्चन कर लो, उसके बाद में बन जाएंगे, ठीक है। But don't be worried a lot about that, but keep practicing. छोड़ना नहीं है, बस बेसिक मेन काम क्या है, मेन बात क्या है, छोड़ना नहीं है इस रेस को, है ना। A football is dropped from a height of 6। अब ये भी अच्छा सवाल है, ये आपने जो है इस टाइप के क्वेश्चन फिजिक्स में भी जो है कहीं किए हुए होंगे तो जो है मुझे लगता है कि नई बात नहीं होगी, शायद आपने किए होंगे इस तरह के सवाल। हम भी मैथ्स में जो है थोड़ा सा जो है विजुलाइज करने की कोशिश करेंगे इस क्वेश्चन के अंदर। A football is dropped from a height of 600 centimetres, 600 centimetres, okay ठीक है। Alright, each time it rebounds it rises to 2/3 of the height it has fallen through. अब इस सवाल में एक बात आपको समझनी पड़ेगी कि अगर आप किसी भी क्वांटिटी का 2/3 करोगे ना तो कभी खत्म नहीं होगी। अगर आपके पास में एक केक है, है ना, आप हर दिन उस केक का अगर 2/3 पोर्शन खाओ तो होगा क्या, पहले दिन तो आपको बहुत बड़ा पोर्शन मिलेगा क्योंकि पूरी केक का आपने 2/3 पोर्शन खा लिया है ना, लेकिन अगले दिन जो बचा हुआ है उसका 2/3 खाना है आपको, जो बचा हुआ है उसका 2/3 पोर्शन आपको खाना है, ठीक है। तो क्योंकि आपका पोर्शन बहुत छोटा है इसलिए उसका 2/3 भी बहुत छोटा होगा, लेकिन 2/3 खाने के बाद भी उसका 1/3 बचेगा, जो बचा हुआ था उसका 1/3 अभी भी बचेगा, ठीक है। और फिर आप अगले दिन उठ के वो जो छोटा सा पोर्शन बचा है उसका 2/3 खाओगे तो उसके बाद भी पोर्शन बचेगा। तो ये जो बेसिकली आपका यहां पर जो है केक को तोड़ने का तरीका है ना 2/3 करके, ये इतना अमेजिंग है कि आपकी केक कभी खत्म नहीं होगी। For your life time you can eat one single cake, given that वो खराब नहीं हो रही, <laughs> ठीक, you can eat that one single cake अगर आप इस जो है 2/3 वाले लॉजिक से उस केक को खाने की कोशिश करोगे तो, because every day जो भी आपके सामने पोर्शन है उसका 2/3 आप खा रहे हो, 1/3 अभी भी आपको फ्रिज में जाके वापस रखना है। बिल्कुल वही चीज यहां पर हो रही है। अगर आपने यहां पर बॉल गिराई है और यहां पर बोला गया है कि ये रिबाउंड हो रही है, अब होता क्या है कि जब भी बॉल बेसिकली जो है नीचे टकराती है तो आप बेसिकली यहाँ पर उसको पोटेंशियल एनर्जी दे रहे हो, है ना, फिजिक्स की लैंग्वेज में आप उसको पोटेंशियल एनर्जी देके छोड़ रहे हो तो काइनेटिक में चेंज हो रही है। अब काइनेटिक एनर्जी जो है आपकी वो बेसिकली जब टकरा रही है ना तो थोड़ी सी अब वो लूज हो जा रही है, है ना आपकी, क्योंकि यहाँ पर साउंड है, है ना, थोड़ा सा हीट भी यहाँ पे जनरेट हो गया है ना, आपने जो बॉल गिराई थोड़ी सी गर्म हो गई होगी शायद वाइब्रेशंस की वजह से, लेकिन हाँ मेजरली साउंड की वजह से यहाँ पर जो है आपका कुछ तो जो है लॉस हुआ है एनर्जी का, ठीक है। तो इसलिए वो पूरे वापस सेम हाइट पे तो नहीं आ पाएगी। तो वो क्या कह रहा है कि आपने जिस हाइट से ड्रॉप किया था ना, अगली बार रिबाउंड करके वो 2/3 हाइट वापस आ पा रही है। लेकिन अब क्या होगा, अब वो जो आपकी 2/3 हाइट है उस हाइट से बॉल गिर रही है ऐसा आप सोचोगे, और आपका अगर ये जो है बात अगर ट्रू है कि जिस भी हाइट से आप बॉल को गिराते हो उसका 2/3 हाइट ऊपर आता है, तो अगली बार फिर से बॉल ऊपर आएगी जरूर, जितनी हाइट ऑलरेडी वो ऊपर पहुंच पाई थी उसकी 2/3 लेकिन ऊपर आएगी, ठीक है। तो हर बार आपकी जो है हाइट कम होती जाएगी, कम होती जाएगी, कम होती जाएगी, लेकिन कभी भी हाइट आपकी जीरो नहीं होगी। इसका मतलब यहां पर आपके पास में ये जो प्रोसेस है ना बॉल का ऊपर नीचे ऊपर नीचे होने वाला प्रोसेस, ये बेसिकली चलते ही जाएगा, ठीक है। सो आपने यहां पर किया क्या है, a football is dropped from a height of 600 metres. किसी एक हाइट से आपने बेसिकली एक बॉल को ड्रॉप किया, ठीक है। आपने जब ड्रॉप किया तो मान लेते हैं यहां पर जो है नंबर्स अभी इन्वॉल्व नहीं करना चाह रहा हूं मैं, so let me just write h as the initial height, ठीक है। एच अगर आपकी इनिशियल हाइट है तो उसके बाद में होगा क्या कि एच हाइट से अगर आपने ड्रॉप किया था तो रिटर्न में ये कितना ऊपर आएगी, है ना। रिटर्न में आपकी जो बॉल है ये 2h/3 height ऊपर आएगी, और क्योंकि अभी 2h/3 height ऊपर आई है तो गिरेगी जरूर, ग्रेविटी बख्शने वाली थोड़ी है, तो ये नीचे जरूर आएगी, है ना, 2h/3 height के साथ। 2h/3 height से ये गिर रही है ऐसा आपको फील होगा। तो फिर से जब रिबाउंड होगी तो क्वेश्चन में क्या दिया है, हर बार जब आपकी बॉल रिबाउंड होती है तो वो 2/3 हाइट <clears throat> पर ही जाके रुक जाती है।
जितनी भी वो गिरी थी फॉलन थ्रू, जितनी भी वो गिरी थी उसकी 2/3 हाइट बेसिकली वो वापस ऊपर जा सकती है। तो इस बार जब वो यहां पे वापस ऊपर जाएगी तो ये कितना ऊपर जाएगी, जल्दी से यहां पर आप मुझे बताओ। ये जो हाइट है इसका 2/3 ऊपर जाएगी ना, तो आप मतलब इसके अंदर भी 2/3 मल्टीप्लाई कर रहे हो। जब इसके अंदर 2/3 मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, ये 4/9 हो जाएगा। 4/9 से अच्छा आप इसको 2/3 का स्क्वायर लिख लो, ठीक है। यहां पर कितना ऊपर जाएगा ये 2/3 का स्क्वायर इंटू एच ऊपर जाएगा, और क्योंकि इतना ऊपर गया है तो इतना ही गिरना तो जरूरी है ही, तो आप यहां पर 2/3 का स्क्वायर इंटू एच नीचे गिर रहे हो, इतने हाइट से गिर रहे हो, ऐसा बोल सकते हो। अब क्योंकि आपने इतने हाइट से बॉल गिराई है, फॉलन थ्रू आपकी हाइट इतनी है, इसलिए अब आपकी बॉल जब रिबाउंड होगी, जब आपकी बॉल यहां पर रिबाउंड होगी तो वो कितना ऊपर जाएगी, इसका 2/3 ऊपर जाएगी। तो इसका 2/3 ऊपर जाएगी मतलब क्या है, इसके अंदर भी आप 2/3 मल्टीप्लाई करोगे, तो इसके अंदर 2/3 मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, 2/3 का क्यूब इंटू एच ऊपर जाएगी, ठीक है। और फिर जितनी ऊपर गई है उतनी ही नीचे भी गिरेगी भाई। तो ये तो आप 2/3 2/3 2/3 करते करते जो है हाइट कम तो हो रही है आपकी, लेकिन कभी भी जीरो नहीं हो रही है। अब आपको यहां पर जो है ट्रैवल जो इसने डिस्टेंस किया है उसका सम करके बताना है। Find the total distance travelled by the ball before it comes to rest. Rest कब आएगी? अगर ये बात आपकी ट्रू है तो ये रेस्ट पे कभी भी नहीं आएगी, ठीक है। <laughs> रेस्ट पे कभी भी नहीं आएगी, मतलब आपको इंफिनिटी तक बेसिकली यहां पर जो ट्रैवलिंग चल रही है वो ऐड करते जाना है, ठीक है। तो हम यहां पर अब सारे सारे जो डिस्टेंसेस है उनको ऐड करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। हमारे पास पहला डिस्टेंस यहां पर जो है वो एच के बराबर है, बाद में 600 डाल देंगे उसकी जगह, उसमें कौन सी बड़ी बात है। पहला एच है, लेकिन अब यहां पर देखो कि डिस्टेंस ट्रैवल में ये ऊपर गया और नीचे आया, तो ये वाला डिस्टेंस आपका दो बार है, जबकि आपने यहां पे गिराया था तो ये वाला डिस्टेंस दो बार नहीं, ये वाला डिस्टेंस एक ही बार है। ये डिस्टेंस आपका दो बार है, ये डिस्टेंस भी आपका दो बार है, ये डिस्टेंस भी आपका दो बार है। So everything is happening twice, अगर आप यहां पे ध्यान से देखोगे तो, ठीक है। After the first drop everything is happening twice. तो मैं यहां पर इसको ऐसा लिख लेता हूं, 2 times of 2h/3 plus 2/3 का स्क्वायर इंटू एच प्लस 2/3 का क्यूब इंटू एच। और ये जो आपके पास में अभी प्रोसेस जा रहा है ये इंफिनिटी तक जाएगा, और आपके पास में जो यहां पर ये क्रिएट हुआ है ये इनफाइनाइट जीपी है। क्या है ये? एक इनफाइनाइट जीपी है। इस इनफाइनाइट जीपी को अगर आप ऐड करना चाहोगे तो आपका फर्स्ट टर्म कितना है, आपका फर्स्ट टर्म 2h/3 है, और 1 minus common ratio a upon 1 minus r, a upon 1 minus r, आपके यहां पर कॉमन रेशो कितना है, कॉमन रेशो आपका 2/3 ही है, right. So this should be your answer. आपका यहां पर आंसर कितना बनेगा, h plus, यहां पर आप अगर कैलकुलेट करते हो तो हो जाएगा 4h/3, और यहां पर कैलकुलेट करके एक 3 ऊपर जाएगा, 3 3 कैंसिल होगा। फिर से कैलकुलेशन आप अपने हिसाब से करें सारे बच्चे, 5h आपका आंसर निकल कर आना चाहिए।
5h मतलब कितना हो जाएगा आपको यहाँ पर जो है h की वैल्यू इनिशियली 600 ऐसी दी हुई, तो आप यहाँ पे 5 × 600 कर लो, आपको यहाँ पर फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। So h is equal to 600 is available in the question, तो आपके यहाँ पर आंसर हो गया 633,000 बेसिकली सेंटीमीटर्स ये ट्रैवल करेगा। पॉइंट पकड़ में आ गया सारे बच्चों? Is this clear? Yes. Mean of AP कब होने वाला है विराज? वैसे आपको अगर जल्दी है तो आप 2.0 के सेशंस जाके देख सकते हैं, लेकिन मीन ऑफ सेशंस अगर आप अभी 3.0 वाले लेक्चर्स देखना चाह रहे हैं then let me just think, next week Monday या ट्यूसडे को हो जाएगा। नेक्स्ट वीक मंडे या ट्यूसडे को आपको यहाँ पे मीन्स का डिस्कशन मिलने वाला है, ठीक है। Because अभी हमारा कल का जो सेशन रहेगा उसके अंदर हम जीपी को ही कंटिन्यू करेंगे। ऑब्वियसली जीपी के अभी यहाँ पे प्रॉपर्टीज वगैरह डिस्कस करना बची है हमारी, ठीक है। Then उसके बाद हमें यहाँ पे अर्थमेटिक geometric progression AGP नाम की एक चीज करना है, हमें हार्मोनिक प्रोग्रेशन करना है, ठीक है। जब हार्मोनिक प्रोग्रेशन भी हो जाएगा उसके बाद में मीन्स का डिस्कशन हम कर पाएंगे, क्योंकि मीन में हम AM, GM, HM तीनों डिस्कस करते हैं, ठीक है। सो अभी मंडे को हो पाएगा वो डिस्कशन, ठीक है। क्लियर हो गया? क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सिंगेज के कॉन्सेप्ट, एप्लीकेशन, एक्सरसाइज एंड सारे एग्जांपल्स अभी के लिए इनफ है। हाँ, अभी के लिए इनफ अगर बेटा आप मान के चल रहे हो तो चलेगा, क्योंकि आपको अभी यहाँ पे सीक्वेंस सीरीज का जो प्रैक्टिस है वो स्टार्ट कर देना है, ठीक है। लेकिन ऑलवेज कीप इन माइंड कि there are lot more questions that you can still solve, ठीक है। तो कभी भी आप अगर ऐसा फील करते हो कि आपने जो सॉल्व एग्जाम्पल्स हैं और जो बीच में थ्योरी पढ़ाने के बाद में बुक रेफरेंस बुक वाले आपके क्वेश्चंस देते हैं वो अगर आपके हो गए हैं तो आप यहाँ पे थोड़ा ब्रेक ले सकते हो, ठीक है। लेकिन कभी कभी ना कभी आप यहाँ पे टेस्ट दोगे या कभी ना कभी आपका रिवीजन करने का मन करेगा तब आप सिंगल करेक्ट वगैरह कर सकते हो, ठीक है। ऑल्दो सजेस्टेड इसकी सिंगल करेक्ट भी कर लो, लेकिन अभी आपको अगर जो है सीक्वेंस सीरीज स्टार्ट करना है then you can skip that and move on to practice of sequence and series, ठीक है। ऑलराइट, नोटबुक खत्म हो गई, क्वेश्चन नहीं करा, नोटबुक खत्म हो गई आपकी, वेरी गुड। कितनी नोटबुक खत्म हो गई आप सब बच्चों की? क्या आप सभी बच्चों ने यहाँ पे अलग अलग 3 नोटबुक्स बनाई है कि नहीं बनाई है? यहाँ पर इनिशियली 3.0 स्टार्ट होने के पहले हमने थोड़ा सा आपको गाइड किया था कि कितना सीरियसली आपको इन लेक्चर्स को लेना है, ठीक है। सो कितने बच्चों की यहाँ पे नोटबुक खत्म हो गई है और आपके पेन कितने खत्म हो चुके हैं, है ना? ये भी हमने आपसे बोला था कि आप एक बार टारगेट रख सकते हो ये काउंटिंग का, ठीक है। ऑलराइट, सो यार ये जो है ईशानी, बहुत ही एक अच्छी बात है कि आपकी नोटबुक खत्म हो रही है, ठीक है। मतलब आप बहुत रेगुलरली यहाँ पे लेक्चर्स अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। एक नोटबुक खत्म हो गई सारे बच्चों के, बहुत बढ़िया <laughs> बहुत बढ़िया, गुड। हाफ नोटबुक खत्म हुई, हाँ, ये मतलब आपने क्या बहुत मोटी नोटबुक खरीदी है क्या?
<laughs> क्योंकि एक बच्चे की अगर एक खत्म हो गई है और आपकी अगर हाफ खत्म हुई है तो मतलब या तो आप आधे लेक्चर देख रहे हो, या फिर आपकी राइटिंग आधी है, या फिर आपने नोटबुक जो है बहुत मोटी खरीदी है, ठीक है। इनमें से कोई एक लॉजिकल कंक्लूजन मेरा निकल कर आ रहा है। चलो अब लेकिन हमारा सेशन का जो है ड्यूरेशन जो है काफ़ी एक्सटेंड हो रहा है, तो ये वाला क्वेश्चन आप होमवर्क में कर लें, है ना। कल के सेशन में हम इस होमवर्क क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे, लेकिन आपको कब आंसर करना है इस क्वेश्चन को, आपको अभी इस क्वेश्चन को आंसर करना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। सो आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। मतलब अभी तक जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किए उनमें से ऑब्वियसली है ना बेहतर सवाल ये वाला है। अगर आप इसको अच्छे तरीके से कर लोगे तो आपको इसका मतलब सम वगैरह का जो आइडिया है, जो जनरल टर्म का आइडिया है, दोनों ही जो आइडियाज आज के लेक्चर में हमने डिस्कस किए वो आपको अप्लाई करते आ गए हैं, ठीक है। So do give it a try. अगर आपको नहीं आते तो परेशान मत होना, क्योंकि हम ऑब्वियसली कल के सेशन में इसका सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे, बट I expect कि आपसे हो जाना चाहिए, ठीक है। So this is your homework question. और आपको अगर यहाँ पर बच्चों रेगुलर नहीं हो, शेड्यूल नहीं पता है, तो एक बार शेड्यूल सारे बच्चे देख लें। यहाँ पर जो ऊपर वाला आपके रो है क्लास 11 का शेड्यूल है, 6 बजे, 7:30 बजे और 9 बजे आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के लेक्चर्स होते हैं। और अगर आप 12th class भी देखना चाहते हैं then Jayant sir, Anupam sir and Nishant sir are actually taking classes for 12th class syllabus. वो आप यहाँ पे 1:30 बजे, 3 बजे और 4:30 बजे होते हुए देख पाओगे। हर दिन यहाँ पर जो सारे के सारे एजुकेटर्स हैं आपकी यहाँ पर मदद के लिए आते हैं। आप यहाँ पे रोज आते हो कि नहीं आते हो वो आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। यहाँ पर वो हम आपको पकड़ के नहीं ला सकते हैं, ये डेफिनेटली थोड़ा सा जो है एक नेगेटिव पॉइंट मुझे फील होता है यूट्यूब पे पढ़ाने के लिए, पढ़ाते समय, कि हम बच्चों को पकड़ के नहीं ला सकते। नहीं तो हम जब ऑफलाइन में पढ़ाते थे तो बच्चों के घर फोन चले आते थे, है ना, कि एबसेंट है लड़का तो आपका क्लास में, है ना, कहीं और मस्ती करा। और मुंबई में तो आप सोचो, यहाँ पे मुंबई में पढ़ाता था मैं, तो मुंबई में तो ऐसे ऐसे बच्चे हमारे पास में आते थे, है ना। अगर कोई मुंबई वाले होंगे तो ये रिलेट कर पाएंगे, है ना, बड़ी सिटीज़ में कि बच्चे जो हैं निकले तो हैं घर से लेकिन मरीन ड्राइव चले गए, है ना, या फिर बांद्रा चले गए, कैफ़े में बैठे आराम से, है ना। ऐसे ऐसे हमारे पास में जो स्टूडेंट्स थे। लेकिन जो है क्योंकि हमारे पास में ये सारी फैसिलिटीज़ थी ना कि यार सारे पेरेंट्स ने एडमिशन लिया है तो फ़ोन नंबर है, फ़ोन करो कि ऐसे कैसे नहीं आया बच्चा आपका। सो यहाँ पर वो नहीं कर पाएंगे लेकिन हम, ठीक है। सो इसलिए ऑनलाइन जो आप यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हो, आप यहाँ पे जो free and quality education access कर पा रहे हो, इसके अंदर रिजल्ट आपका अच्छा तब आ पाएगा जब आप भी उतना ही सीरियसली इन लेक्चर्स को लो जितना सीरियसली हम सभी एजुकेटर्स लेते हैं, ठीक है। आप भी रेगुलरली आओ, है ना। देखो यहाँ पर मैं एक बात बता रहा हूँ आपको, आप ना एक छोटा सा एक करके देखो एक काम, आपने यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री हो गया है पूरा हमारा, है ना। आप ट्रिग्नोमेट्री का लेक्चर नंबर 1 देखो, उसमें कितने व्यूज है वो देखो, और लेक्चर जो भी लास्ट लेक्चर है, मुझे याद भी नहीं अभी कि कितने लेक्चर लिए थे, शायद 12-13 लेक्चर है उसके अंदर, ठीक है। लास्ट लेक्चर के व्यूज देखो, ठीक है। तो आपको वहीं से पता चल जाएगा कि कितने सीरियस एस्पिरेंट्स बेसिकली यहाँ पर रेगुलरली आ रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को ये बात बाद में रियलाइज होती है कि यार हमने बस अगर लेक्चर्स रेगुलरली देख भी लिए होते ना तो भी हम इतनी सारी जनता के आगे होते, क्योंकि इतनी सारी जनता है ना। यहाँ पे जो है आपका अगर 50,000 व्यूज है तो वहाँ पे 10,000 व्यूज है, इसका मतलब क्या है, बाकी 40,000 बच्चे जो हैं, 40,000 बच्चे जिनको आप अपनी कॉम्पिटिशन मानते हो वो एक्चुअली कॉम्पिटिशन नहीं है, क्योंकि उन्होंने वो लेक्चर देखा ही नहीं जो आपने देख लिया, ठीक है। तो आप अगर केवल लेक्चर भी रेगुलरली देख रहे हो अच्छे शेड्यूल के साथ में, तो एक बहुत ही डिसेंट अमाउंट ऑफ टाइम पे आपका लेवल इतना इंक्रीज हो जाता है कि आप बाकियों के तो आगे हो। लेकिन जैसे यहाँ पर बच्चे बोल रहे कि उन्होंने सिंगेज के इतने इतने क्वेश्चंस कर लिए हैं, है ना, तो that is additional benefit. आप यहाँ पे अरिहंत, सिंगेज, जो भी मैग्रा हिल, जो भी आपको अच्छा यहाँ पर पब्लिकेशन लगता है, अगर आप उसके क्वेश्चन अगर साइड बाय साइड कर रहे हो, then you are further going ahead of the competition, and that should be a really encouraging result for all of you students, ठीक है। लेकिन साइड बाय साइड यहाँ पर आपको जो है टेस्ट सीरीज जो है डेफिनेटली ज्वाइन करनी चाहिए, ताकि आपको पता चले कि एक्चुअली आपकी जो तैयारी चल रही है वो लेवल वाइज कहाँ तक पहुँच पाई है, ठीक है। मेहनत वाइज बिल्कुल सही जा रहे हो अगर आप ये सब कर रहे हो तो, लेवल वाइज कहाँ तक जा रहे हो ये आपको टेस्ट करने के लिए टेस्ट सीरीज डेफिनेटली ज्वाइन करनी चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, और अगर आपका कोई भी मिस हो गया है टॉपिक तो आप यहाँ पे livedaily.me/jee के ऊपर जाके आसानी से सभी के लिंक ढूंढ पाओगे, आपको पता चल जाएगा कि किस ऑर्डर में मैंने सेशंस पढ़ाए हैं, उसी ऑर्डर में आप यहाँ पे अपना बैकलॉग क्रिएट करना, सॉरी बैकलॉग जो क्रिएट हो गया है उसको रिजॉल्व करना स्टार्ट करोगे तो ज़्यादा सही रहेगा, because I take few things for granted कि मेरे पास में अगर जैसे कल के सेशन में लॉग का एक क्वेश्चन आ गया था, ठीक है, तो मैं मान के चल रहा था कि लॉग तो आप सब बच्चों को पता है, तो मैंने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के क्वेश्चन में लॉग का क्वेश्चन डिस्कस कर लिया, ठीक है। सो ऐसे मैं काम करूंगा अगर मुझे पता है कि मैंने पढ़ा दिया तो, ठीक है। तो आप भी यहाँ पर जो है स्टार्टिंग से सारी चीज़ें कवर किए कि नहीं आपने, प्लीज़ एक बार देख लेना, अदरवाइज आपको एकदम से लग सकता है कि यार ये वाला सवाल मुझे नहीं आया क्योंकि मैंने वो नहीं पढ़ा था, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे एंटायर इकोसिस्टम के साथ में जुड़ना चाहते हैं, हम सारे एजुकेटर्स तो बच्चों अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के ऊपर ही हैं, आप भी यहाँ पर आ सकते हैं। और यहाँ पर आपको apart from live and interactive sessions, doubt clearing sessions, आपके जो टेस्ट सीरीज हैं और यहाँ पर जो मल्टीपल एजुकेटर्स का आपको एक इकोसिस्टम मिल रहा है, ठीक है, ये आपको हेल्प करेगा डेफिनेटली टू ग्रो फर्दर। आपके यूट्यूब के ऊपर भी अमेजिंग कॉन्टेंट ऑलरेडी शेयर्ड है, लेकिन आप अगर यहाँ पर कभी ये फील करते हो कि यार मुझे गाइडेंस की कमी पड़ रही है, या फिर मुझे ना कोई अगर दे दे एग्जैक्टली कि बस इतने ही 100 क्वेश्चन कर ले बेटा, है ना, यहाँ पर पूरी रेफरेंस बुक करने की जरूरत नहीं है, इस टाइप की अगर आपको अगर लगता है कि यार थोड़ी सी गाइडेंस और हैंड होल्डिंग की जरूरत है, then this is where you will definitely get the best of the educators to guide you and to teach you, ठीक है। सो बस इतना ही आपको बताना चाह रहा था आज के सेशन में। अगर आपने अभी भी लेकिन यहाँ पे अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल नहीं किया तो I guess वो आपका फर्स्ट टास्क होना चाहिए, क्योंकि before taking subscription also you can attend a lot of free classes on this app. और इस ऐप के ऊपर आप मेरे प्रोफाइल को जाके अगर फॉलो कर लोगे तो you will also get notified about all the free classes that I take there, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पर अगर ज्वाइन कर रहे हैं, सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, तो समीर लाइव के साथ में लेंगे तो apart from getting maximum possible discount, I will also get to know कि आप सारे बच्चे ऑलरेडी मेरे स्टूडेंट रह चुके हैं ऑन unacademy JEE channel, और फर्दर पढ़ाई के लिए आप अब सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर मूव ऑन कर रहे हैं, ठीक है। And that's it for the day. आप अगर यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेंगे तो कुछ ना कुछ ऑफर्स भी चल रहे हैं, आप यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड करोगे नोट्स की, जैसे कि यहाँ पर हर बार आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाती है, तो उसके अंदर आप ये सारी चीजें भी एक बार देख लेना, ठीक है। आपकी टेस्ट सीरीज भी चल रही है which is I guess free of cost, साथ ही साथ आपकी बैचेस का जो ड्यूरेशन है, टाइमिंग है, वो भी आप यहाँ पर एक बार देख जरूर लेना, ठीक है। That's it for the day बच्चों, टेक केयर, बाय बाय।